नहीं आज तो 43 का है ना, 43 तो चलिए, तो ठीक है ना, जो जो डाउट्स हैं चैट में लिखिए, हम लोग ट्राई करते हैं। तो अभी 3 5 ओके। अच्छा, अगर जो है हमें किसी क्वेश्चन का आंसर 1/2 आया जैसे 0.5 और बोला है कि write correct up to 2 decimal places, ऐसा लिखता है ना, correct up to 2 decimal places, तो 0.50 लिखना है वहां पे, ठीक है ना, ये है। अगर 0.5 भी आएगा तो डेसिमल के बाद 2 प्लेस अगर कह रहा है 2 प्लेस लिखो, 3 प्लेसेस कह रहा है 3 प्लेस लिखो डेसिमल के बाद, ये है। चलिए तो 3 5 देखते हैं। देखिए प्रणव आपका डाउट है 3 5 में, जिनके जो भी डाउट है मॉक टेस्ट 43 उसमें जो भी डाउट्स हैं वो आप चैट में लिखिए। तो अभी 3 और 5 आया, 3 ये क्वेश्चन है। सो 3 कह रहा है कि 3 क्या कह रहा है, A be a 5x4 matrix with real entry such that the space of all solution of linear system. तो देखिए थर्ड क्वेश्चन जो है बोल रहा है A X transpose is equal to, transpose का मतलब ये हो गया 1 2 3 4 5, है ना, इस तरीके से, ओके। और ए कोई 5x4 की मैट्रिक्स है। अच्छा, तो इसका क्या मतलब है कि ए आपका 5x4 है, तो ये क्या होगा, ये 4 × 4 होगा, नहीं एक मिनट, यहाँ पे 5 है ना, ये सॉरी 4 × 4 कह रहा हूँ, 5 × 4 है ना, 5 × 4, तो ये ट्रांसपोज लिखा हुआ है लेकिन, तो अभी क्या होगा, ये 4 × 1 सॉरी है ना, तो ये 5 × 1 आएगा, ठीक है, सही है ना, देख लीजिए। मतलब एक तो पहला पूरा बोर्ड दिख रहा है ना आप लोगों को, ठीक है ना, फुल बोर्ड दिख रहा है सबको। तो देखो, तो ये है, तो ये 5 × 4, ये 4 × 1, तो 5 × 1, तो ये आपका 5 × 4 का है, ये 4 × 1 का है, तो x transpose 4 × 1 का है, मतलब x कुछ ऐसा होगा कि x कुछ होगा, मान लो x1 x2 x3 x4, इस तरह से चार एलिमेंट है इसमें, तो ट्रांसपोज लेंगे तो ऐसा हो जाएगा। तो इस तरह से है हमारे पास, तो a x b। अब आपसे पूछ क्या रहा है ये, ओके 1 2 3 4 5, ठीक है। तो आपसे क्या पूछ रहा है ये, ए 5 × 4 मैट्रिक्स है with real entry such that, देखो फिर देखा ना, such that the space of all solution of a linear system is this। ये सॉल्यूशन है इस सिस्टम का, तो इसका मतलब क्या हुआ, then बोल रहा है कि here empty denote the transpose, अच्छा m transpose denote transpose this, तो रैंक ऑफ ए क्या होगा बताओ, इस ए का रैंक क्या है?
फिर तो सर ये सर इनफाइनाइट सॉल्यूशन हो गया इसका।
यस, क्योंकि एस फ्री है, है ना, तो इसके पास इन्फिनाइटली मेनी सॉल्यूशन है, करेक्ट।
और इसका रैंक जब भी होगा 4 से कम होगा सर।
हाँ एक मिनट, जैसे रैंक ऑफ ए, हाँ, और infinite solution rank of A, A augmented B less than 4 होगा, यस। मतलब एन क्या है, एन यहाँ पे क्या है, 4 है ना, यस, हम जानते हैं कि इनफाइनाइट सॉल्यूशन है, तो ए ऑगमेंटेड बी का जो रैंक है वो आपका होगा लेस देन एन होगा, इक्वल टू एन हो जाता तो यूनिक सॉल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। आगे आगे क्या सोच, अब सोचिए आगे बताइए ए का रैंक होगा क्या, एग्जैक्टली क्या होगा।
आगे नहीं सोच पा रहे हैं सर।
हाँ तो देखिए इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इसको रेंज स्पेस बोलते हैं। ये जो आप लिखा हुआ है ना, ये रेंज स्पेस है, ये जो इसने लिख के दिया आपको, ये x की वैल्यू दे रखी है एक्चुअली, आप देखेंगे तो वो x है, x आपके पास इस तरह से है कि 1 + 2s, 2 + 3s और 3 + 4s। अच्छा क्या सॉल्यूशन स्पेस लिखा है ना, A B a 5 × 4 matrix real such that the space of all solution of linear system this। तो 1 2 3, ये तो तीन ही एलिमेंट दिख रहा है ना इसमें, लेकिन होना तो कितने चाहिए, मतलब यहां भी घपला कर रखा है क्या?
ये सॉल्यूशन हो सकता है कभी, क्योंकि ये तीन एलिमेंट है। हमारा x किस ऑर्डर का होगा, x तो हमारा यहाँ पे x का जो ऑर्डर है, अब देखो यहाँ से 5 × 4 तो 4 + 1 होगा, और ये सॉल्यूशन स्पेस है, तो सॉल्यूशन स्पेस क्या होता है, सेट ऑफ ऑल सॉल्यूशंस, ये दे रखा है। तो यहाँ तो चार एलिमेंट चाहिए हमें, चौथा क्या है, 1 + 2s, 2 + 3s, 3 + 4s, तो हो सकता है 4 + 5s होगा अगला, वो लिखा नहीं है तो
नहीं, हमको लगता है सर एक एस होगा जिसपे
ये भी हो सकता है। या हाँ देखो एक्चुअली होता क्या है, तो यहाँ समझो फिर से, अगर मैं x को दो पार्ट में लिखता हूँ, जैसे ये वैल्यूज हमें दे रखी है इन्होंने, तो मैं ब्रेक करूंगा तो ax बराबर ऐसे यहाँ पे देखो कहने का ये मतलब यहाँ पे ये होगा 1 + 2s, 2 + 3s, 3 + 4s, 4 + 5s, ये होगा। तो इसके पास इसमें कितने फ्री वेरिएबल है रेंज स्पेस में, बताओ भाई, कितने फ्री वेरिएबल दिख रहा था तुम लोगों को? एक है ना यहाँ पे, इसमें कितने वेरिएबल है, एक है सॉल्यूशन में फ्री वेरिएबल। तो <clears throat> rank plus nullity बराबर नंबर ऑफ कॉलम्स, ठीक, ये होगा, यहाँ पे एक करेक्शन होगा, तो ये आपका आएगा x। So rank plus nullity बराबर नंबर ऑफ कॉलम्स, तो नंबर ऑफ कॉलम्स 4 है यहाँ पे। नल स्पेस कितना है इसका, इसको मैं दो पार्ट में लिख सकता हूँ ना, दिस बराबर this, x बराबर 0, x बराबर this, yes. तो यहां से अगर मैं इसको ब्रेक करता तो क्या लिख सकता हूं मैं, आइडेंटिटी इनटू, तो इसका लॉजिक क्या होगा, क्वेश्चन है रैंक ऑफ ए क्या होगा, तो रैंक ऑफ ए का मतलब क्या होता है, यहां से देखो ए जो है हमारे पास 5 × 4 है, ए ऑगमेंटेड बी जो मैट्रिक्स होगी उसका रैंक होगा ए ऑगमेंटेड बी का, एक और कॉलम ऐड हो जाएगा, है ना, तो ये 5 × 5 की हो जाएगी, ओके। और 5 × 5 की ऑगमेंटेड मैट्रिक्स लिखोगे तो ये रहेगा यहाँ पे 1 2 3 4 5 हो जाएगा, डिटर्मिनेंट 0 है, दोनों का रैंक इक्वल रहेगा।
क्योंकि ये जो ना यहाँ पे जो एक कितने फ्री वेरिएबल है, एक फ्री वेरिएबल है, समझ आता ना एक फ्री वेरिएबल क्यों है। मैं अगर पूछूं इस ये जो वेक्टर स्पेस है ये जिसको रिप्रेजेंट कर रहा है, तो उसमें यहाँ पे एक्चुअली अगर इसको मैं ब्रेक कर दूं तो ये बन जाएगा नलिटी। तो नलिटी जो है 1 है इसकी, तो रैंक कितनी हो जाएगी, यहां से जो नलिटी आएगी ना ए की वो 1 आएगी, तो नलिटी अगर 1 आएगी तो रैंक कितनी आ जाएगी, नंबर ऑफ कॉलम आए ना, रैंक प्लस नलिटी बराबर नंबर ऑफ कॉलम्स। तो ये यहां से कुछ आइडिया लग रहा है कि ये 4 कॉलम्स है ए में, ए की नलिटी 1 है, तो यहां से 4 - 1 3 आ जाएगी ए की रैंक, क्योंकि 4 कॉलम है। नलिटी 1 क्यों है, क्योंकि यहां पे तुम देखोगे तो इसको मैं ब्रेक करूं 1 2 3 4 5 है ना, तो 1 2 3 4 ऐसे हो जाएगा, और यहाँ एक फ्री वेरिएबल है इसमें, तो कहीं ना कहीं उसका उस स्पेस का रैंक 1 होगा, तो ए का रैंक यहां से 3 आ जाएगा। दूसरा ऑप्शन भी है, अगर तुम सोचो कि ये सॉल्यूशन है तो कुछ समझना है तो x को रख दो यहाँ पे, क्या कर सकते हो, तो दूसरा ऑप्शन क्या है कि इस x के प्लेस पे ये वैल्यू रख दो और मल्टीप्लाई करो। लेकिन तुम मल्टीप्लाई करोगे कैसे, a time this, तो a नहीं पता ना, हमें a का रैंक बताना है जस्ट, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहां से तुम घटा सकते हो इसको। हाँ, 5 × 1 बड़ा 5 + 1, यहाँ कितने बनेंगे तुम देखोगे तो कितने इक्वेशन होंगे, 5 इक्वेशंस होगा और 4 वेरिएबल है। सो 5 इक्वेशन है, 4 वेरिएबल है, सोचो 4 वेरिएबल है और 5 इक्वेशन है, तो वेरिएबल तो 4 ही है, तो इक्वेशन 5 है, तो इसका मतलब कुछ जो होंगे वो कोइंसिडेंट होंगे, है ना। तो ये चीज है, और ये सॉल्यूशन इन्फिनाइट फिर भी आ रहा है, तो इसका मतलब इसका रैंक 3 हो जाएगा। मतलब ये एक फ्री वेरिएबल है ना, तो इससे नलिटी 1 आ जाएगी, नलिटी 1 आ जाएगी तो रैंक उससे 3 आ जाएगा। तो थोड़ा ए में कमी है। 5 देख लेते हैं, बाकी लोगों ने किया कैसे किया बताओ, जिन लोगों ने सॉल्व किया थर्ड क्वेश्चन वो कैसे सोच रहे हैं, किसी ने सॉल्व किया तुम लोगों ने? देखो तो नेक्स्ट जो होगा पांचवा क्या है, पांचवा कह रहा है आपसे कि Sn be the total score in n tosses of a symmetric die। अच्छा Sn क्या है, total score in n tosses of a symmetric die। Symmetric die मतलब जैसे अनबायस्ड कॉइन हुआ, समझ लग रहा है इसका मतलब ये होगा। तो स्कोर है, then the upper bound of the, तो मैं अगर ऐसा बोलूं कि xi is score in ith die, तो Sn क्या हो जाएगा हमारा, summation xi i from 1 to, मान लीजिए पहले डाई को रोल किया जो नंबर आया वो x1 है, सेकेंड डाई को रोल किया जो नंबर आया वो x2 है, थर्ड डाई को रोल किया जो नंबर आया वो x3 है, एंड सो ऑन। तो यहां से क्या होगा आपका Sn है summation i i from 1 to n, तो then upper bound of the probability of 100 tosses, then the upper bound of the probability of 100 tosses। तो 100 टॉस मतलब S100 की बात कर रहा है, मतलब इस क्वांटिटी का आपको बताना है क्या आएगा। तो बताओ ये xi जो है स्कोर है ना टोटल, तो ईच xi का डिस्ट्रीब्यूशन कितना है ये मुझे यहां से बताओ। ईच xi, xi का PMF पता है ना आप लोगों को, xi की वैल्यूज होंगी 1 2 3 4 5 6 इस तरीके से होगा। और जो px है that px will be 1/6 1/6 1/6 1/6 1/6 1/6। तो बताओ what is expectation of S100, तो n को 100 कर रखा है इन्होंने, तो एक्सपेक्टेशन ऑफ S100 कितना आ जाएगा यहां से, एक का एक्सपेक्टेशन कितना आएगा यहां से?
350 आ रहा है सर.
अच्छा, तो और SN upon N लिखा है मतलब x बार लिखा है ना, तो 3.5, ठीक है, 350 आ गया। तो जैसे इन्होंने लिखा है SN upon 100, तो एक्सपेक्टेशन ऑफ S100 upon 100, तो ये 3.5 आ गया, ठीक है यहां तक। चलिए तो देखिए अब तो यहां से हमारे पास अब आपसे पूछ रहा है क्या प्रोबेबिलिटी है, तो ये कुछ x बार समझ लो, x bar minus mu, mu यही है x बार का जो मीन है, ईच का मीन है 3.5 ही आएगा। यहां से आप मीन निकालिए 3.5 आएगा ना इसका, यहां से EX निकालेंगे कितना आ रहा है 3.5, चेक कीजिए। तो this mod more than 1/2, तो आपको पता है चेबीशेव्स इनइक्वालिटी लगाइए, तो लेस देन इक्वल टू क्या होगा, ये less than variance of x bar upon,
Variance of x bar upon 1/2 whole square आ जाएगा।
yes, तो यहां से वेरिएंस ऑफ एक्स बार क्या आता है हमारे पास, मतलब फॉर्मूला पता है ना, सिग्मा स्क्वायर बाई एन। इसका वेरिएंस कितना आएगा, पहले इसका वेरिएंस निकालिए, इस पीएमएफ का वेरिएंस निकालिए।
इसका ई एक्स स्क्वायर आता है 91/6।
अच्छा ये तो बाइनोमियल फॉलो कर ले, नहीं बाइनोमियल नहीं क्योंकि 1 से 6 तक है ना। कितना आता है एक्स स्क्वायर
एक्स स्क्वायर 91/6 आ रहा है।
91/6, इसमें से मीन स्क्वायर घटा दीजिए,
अब ये हो जाएगा सर,
तो ये आ जाएगा, तो ये आप 100 कर दीजिएगा तो बस यहां से आ जाएगा सिग्मा स्क्वायर, जो भी इसका आएगा वो सिग्मा स्क्वायर अपॉन 100 ये वाला, और ये 2 अपॉन 1/2 का स्क्वायर है ना, sigma square by k square.
4 sigma square आ जाएगा
हाँ तो ये नहीं, एक मिनट, ये 100 और हाँ मतलब 4 ऊपर चला जाएगा नहीं, तो ये आ जाएगा आपका।
सर, 4 सिग्मा स्क्वायर
तो ये कर दीजिए, ये जो आएगा यही आंसर आ जाएगा, 4 सिग्मा स्क्वायर बाई 100। ठीक है, चलिए 5 के बाद जिनका डाउट है 6, तो 6 है। चलिए 6 कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर 6 कि x be a random variable selected from 0 1, मतलब x is uniform 0 1 होगा, कुछ नहीं बोला तो। और y जो दे रखा है, y is 1 plus greatest integer function of log x upon में log of q, okay, जहां q 1 minus p है, बॉक्स x denote करता है ग्रेटेस्ट फंक्शन, तो बोल रहा है y क्या फॉलो करेगा, एक्सपोनेंशियल, पॉइजन, ज्योमेट्रिक या यूनिफॉर्म, बोलिए। तो log x अगर आपके पास यूनिफॉर्म 0 1 है तो ठीक, देखिए तो log x minus log x क्या फॉलो करता है जी, बताओ, एक्सपोनेंशियल 1, ठीक, तो ये आपके पास एक्सपोनेंशियल 1, और जब ये एक्सपोनेंशियल 1 है तो log x uniform 0 1 है, तो माइनस log x क्या हो जाएगा, एक्सपोनेंशियल 1, और तो minus log x exponential 1 and इसके बाद अपॉन log q, okay, तो q हमें पता नहीं है क्या है, तो देखो अभी तुम्हें अगर बचना हो तो तुम कोई फिक्स कर सकते हो p या q अपनी मर्जी से। जैसे एग्जांपल के लिए मैं अगर इससे मुझे बचना है तो मैं q को मान सकता हूं, अगर मैं चाहूं तो 0 से 1 के बीच लेना है ना, तो उसके हिसाब से ऑप्शन मेरा आ जाएगा, मुझे कोई प्रॉब्लम थोड़ी है। तो कुछ ऐसा उसमें log easily calculate हो जाता है। क्या लिखूं, 1/e लिख लें, ये मैं अज्यूम कर रहा हूं यहाँ पे, तो वही चीज ऑप्शन में देख लूंगा, सिंप्लीफाई तो करना है मुझे। तो log 1/e कितना हो जाता है, -1 ना। ध्यान दो, मैं तुम्हें एंट्रेंस के लिए बता रहा हूँ ट्रिक्स कैसे कम टाइम में करना, क्योंकि प्रॉपर प्रूफ लिखने की जरूरत नहीं है आपको अपने एग्जाम में, आपको टाइम बचाने हैं। तो यहाँ जो Q है वही यहाँ पे रहेगा, यहाँ जो P है वही यहाँ पे रहेगा। तो एक काम करते हैं हम लोग Q को सीधा 1/e मान लेते हैं, तो उससे क्या फायदा हो जाएगा कि माइनस लॉग ये -1 हो जाएगा लॉग Q, तो यहाँ से लॉग Q -1 हो गया, तो ये क्या बन गया, माइनस लॉग x। तो अब मेरा y जो है वो है 1 plus box of minus log x। और आप सिंपल याद करो ये जो एक्सपोनेंशियल 1 है हमने ऑलरेडी प्रूव कर रखा है कि इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, बॉक्स माइनस लॉग एक्स का डिस्ट्रीब्यूशन क्या आता है, ये हमने कई बार क्लास में किया है ना, JAM में आ चुका है इनफैक्ट। बॉक्स,
ज्योमेट्री 1 माइनस ई के पावर
हाँ ये ज्योमेट्रिक बनता है जहां p की वैल्यू आती है,
1 माइनस।
यही वाला p आएगा, क्योंकि वो तो मुझे पता है ना, थ्योरम है ना ये तो 1 माइनस 1 बाई ई आएगा। ये हो गया। अब जब 1 ऐड कर देंगे तो क्या होगा, सपोर्ट चेंज हो जाएगा, तब भी ज्योमेट्रिक ही बन जाएगा। तो अभी ये कौन सा वाला ज्योमेट्रिक है, जहां सपोर्ट इसका स्टार्ट होगा 0 से। ये जो ज्योमेट्रिक कौन सा वाला है, जहां सपोर्ट इसका 0 से स्टार्ट हो रहा है, ठीक। मान लो इसका नाम मैं तत्काल मैं कुछ रख देता हूं समझ के लिए W। तो W का जो सपोर्ट है ना वो 0 से स्टार्ट हो रहा है। अब तुम अगर Y ले रहे हो 1 प्लस W, तो ये का सपोर्ट कहां से स्टार्ट होगा, 1 2 3। तो ये W भी ज्योमेट्रिक है, Y भी ज्योमेट्रिक है, डिफरेंस क्या है, जस्ट सपोर्ट का उसके हिसाब से PMF change हो जाएगा। तो ये जो रिप्रेजेंट कर रहा है W, number of failure before first success, and Y is representing number of trial before first success. हाँ जी sir, is it fine और नॉट?
Yes sir.
ठीक है ना। तो ये थ्योरम सही हो गया, पूरा प्रूफ नहीं लिखना पड़ा मुझे। तो ये थोड़े से आप ट्रिक लगा सकते हो एग्जाम में, यहाँ क्या कि थोड़ा सा ट्रिक लगाया तो प्रूफ नहीं करना पड़ा, उससे क्या फायदा हो गया। अब वही P यहाँ भी है, अब देखेंगे अगर आप, अच्छा यहाँ आप देख रहे होंगे P क्या है, तो ये वाला P आएगा जो मुझे पता है यही P है, तो आप इसको P रख दो, आपको दिक्कत है यहाँ P डाल दो, तो यहाँ भी ये भी ज्योमेट्रिक P ही हो जाएगा, जहां सपोर्ट इसका स्टार्ट हो जाएगा 1 से, यही P है जो ये वाला है, तो हो गया। <clears throat> ठीक है, मतलब कोई रिजल्ट जो आप पहले से जानते हो तो कोशिश करो उसके जैसा बना दो इसको, कुछ ऐसा अज्यूम करके, और जो यहाँ अज्यूम करोगे वही यहाँ फिट करना है ऑप्शन में भी, तो उस मैच करना है फिर। चलिए, तो 6 के बाद 11,
सर वो स्टेप कैसे किया आपने, समझ नहीं आया।
कौन सा,
वो Q is equal to 1 upon E।
Q is equal to 1 upon E, ये मैंने अज्यूम किया, आप कुछ भी ले सकते थे, क्योंकि मुझे ये थ्योरम याद है। ये हमें पता है x uniform 0 1 है, तो माइनस लॉग x क्या होता है, एक्सपोनेंशियल 1। अच्छा थोड़े और मजा आएगा, आप q को 1 बाई ई स्क्वायर ले लो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर q को आप 1 बाई ई स्क्वायर लोगे तो ये -2 हो जाएगा, नहीं हाँ, तो फिर वहां से फिर आपको ब्रेक करना, ये एक्सपोनेंशियल 2 हो जाएगा, लेकिन वहां से थ्योरम डिराइव करना मुश्किल है। तो ये हमने अज्यूम किया है, we are not writing proofs. मैं फिर से बोल रहा हूं, एंट्रेंस में प्रूफ नहीं लिखना है आपको कि जैसे हम बीएससी या एमएससी का जो सेमेस्टर एग्जाम देते हैं वहां प्रूफ लिखते हैं प्रॉपर और चेक होता है। हमारे यहाँ सॉल्यूशन चेक नहीं होना, हमारा आंसर करेक्ट होने चाहिए, जो लास्ट जो आप ABCD में से टिक करेंगे वो करेक्ट होने चाहिए। तो हमने ये अज्यूम किया, We can choose anything, t 0 से 1 के बीच कुछ भी ले सकते हैं। तो ये मैंने अपने कंफर्ट के हिसाब से चूज किया, why? So that कि ये जब q को 1 बाई e रखूंगा -1 हो गया, माइनस ऊपर गया माइनस log x, अगर x uniform 0 1 है तो माइनस log x exponential 1। फिर ये थ्योरम है, फिर ये भी थ्योरम है कि माइनस log x एक नया random variable, let's say this is t। तो हमने ये आ चुका है JAM में भी और GATE में भी, NET में भी आ चुका है ये question, this is a theorem. So again the next theorem is कि when we have t as a exponential random variable, exponential 1, so box of t जिसका यहां मैंने w नाम दिया, this has geometric distribution. Again a theorem, geometric distribution 1 minus 1 by e. So this came because of this, and then तो ये हमने अज्यूम किया, आप कुछ और भी अज्यूम कर सकते हैं, तो डिपेंड करता है क्या अज्यूम करेंगे जिसपे थ्योरम फिट हो जाए। तो यहाँ पे प्रूफ नहीं करना, तो थ्योरम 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 से आंसर आ गया और यहाँ से पता चल गया, मतलब ट्रांसफॉर्मेशंस के कॉन्सेप्ट यूज हुए यहाँ पे। ओके चलिए, तो हाँ 2 3 डिस्कस 3 हो गया है, 2 पे आते हैं अभी। 6 11 पहले एक एक करके एक एक पर्सन करता है, 6 11 13 15, तो 6 हो गया 11। तो 11th जो है कि A B n cross n matrices है, B A plus B square. अच्छा तो B A plus B square is equal to I minus B A square. अच्छा तो मतलब ये है कि इधर बुला लूं अगर इसको मैं, तो B A square plus B A plus B square is equal to I, right? B A square plus B A plus B square is I. Okay, तो यहाँ पे b अगर मैं कॉमन निकाल लूं इनमें से तो क्या बनेगा, B A plus B A plus क्या A plus B is equal to I। ठीक है जी शान, देखो जिसका डाउट है स्पेशली। सो हमने क्या किया, ये जो माइनस ए बी इसको होते भेज दिया। अब बताओ मुझे product of two matrices, so let me write it, B into C is equal to I। इसका क्या मीनिंग है, याद है किसका डेफिनेशन है ये?
C is inverse of B.
Yes, C is inverse of B and B is inverse of C, so B and C both are invertible. तो देखिए option B is non singular, अगर B invertible है तो इसका मतलब है B inverse is C, so इसका मतलब है डिटर्मिनेंट B non zero होगा, क्योंकि इन्वर्टिबल में if and only if होता है। तो ये आ गया।
ठीक है ना। तो इसके बारे में गारंटी है, इसके बारे में सोचना पड़ेगा। ए कुछ भी हो सकता है, I don't know. अब ए चूंकि सिंगल करेक्ट है तो ओके है, एक मिल गया तो बाकी में सोचने की जरूरत नहीं है। मेनली जरूरत है 31 से 40 वाले में कि ईच ऑप्शंस पे आपको सोचना पड़ेगा। चलिए तो ये हो गया। ए भी जरूरी नॉन जीरो है ना, ए के बारे में कोई गारंटी नहीं है, ए जीरो मैट्रिक्स भी हो सकता है यहाँ पे। तो जीरो ए अगर मैं जीरो मैट्रिक्स ले लूं एग्जाम्पल के लिए, जे मैं जीरो मैट्रिक्स रख देता हूं तो यहाँ से क्या आ जाएगी, b is equal to I आ जाएगी, है ना, b square आई आ जाएगी, तो डिटरमिनेंट ऑफ b 1 हो जाएगी। तो ए जीरो लेने पे सारे ऑप्शन आउट हो जाएंगे, सिर्फ b बचेगा। चलिए नेक्स्ट 11th हो गया, तो इसे सीखना पड़ेगा आपको। 13 कह रहा है कि 13 यहां से है कि length of one cycloid this and this is. अच्छा ये लेंथ ऑफ कर्व निकालने वाला फॉर्मूला होता है लेंथ ऑफ कर्व का, बताओ क्या होता है लेंथ ऑफ आर्क, बताइए कोई भी एक फॉर्मूला बताओ।
Integration dx upon dt square
yes yes
plus dy upon dt square.
हाँ राइट, dt। तो ये तो आपको पता ही है, तो बस आपको प्रॉब्लम हुआ होगा टी की लिमिट क्या ले, यही ना, ओके। तो है ना यहाँ की, क्योंकि ये एक्स, हालांकि ये स्टैंडर्ड क्वेश्चन है ये, मतलब ये हालांकि बहुत ज्यादा डिटेल पढ़ा नहीं हमने ये सब क्योंकि इसमें जरूरत नहीं था, तो इसमें सिंपली आप पुट करेंगे आ जाएगा। What is limit of t, तो इस कर्व में अगर आप देखेंगे बना के तो पता चलेगा आपको कि जैसे साइन मैं टी को जीरो रखूं तो क्या होगा, साइन 0 0 हो जाएगा, cos 0 1, तो जीरो हो जाएगी दोनों वैल्यू। तो जीरो से क्या है कर्व, ये साइक्लॉइड है ना, तो साइक्लॉइड का ग्राफ कैसा होता है, फिर 90 रखेंगे, पाई बाई 2 माइनस 1 ये हो जाएगा। इसका ग्राफ चेक करो कैसा होगा, ग्राफ अगर बनाएं, ग्राफ बना कैसे बनाते हैं पता है ना, कि जैसे एक्स वाई है तो डिफरेंट वैल्यू ऑफ, या दोनों के टर्म में तुम एक मिक्स्ड इक्वेशन भी बना सकते हो अगर आपको, लेकिन ग्राफ बनाना थोड़ा मुश्किल है ना। सो रेंज हमें यहाँ बस देखना पड़ेगा। तुम अगर चाहो तो साइन को एक तरफ ले आओ, कॉस को एक तरफ, और sine square plus cos square 1 होता है, लेकिन यहाँ टी रह जाएगा, तो मैं टी को भी तो हटाना है, मतलब ये पैरामीट्रिक फॉर्म, इसको बोलते हैं ना पैरामीट्रिक फॉर्म। एक मिनट, तो ये पैरामीट्रिक फॉर्म है किसी कर्व का, तो हम हटा भी सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा सोचना पड़ेगा। जैसे हम लोग x square plus y square r square circle है, तो उसका पैरामीट्रिक फॉर्म क्या होता है, r cos theta r sine theta, तो वैसे ही आ जाएगा। तो तुमने ट्राई किया कि नहीं? इसमें ट्राई करने की कोशिश किया तुमने कुछ भी लिमिट लेके? जैसे मान लो तुम अगर ट्राई तो किए होगे थोड़ा बहुत कुछ करने का, क्या किए? हालांकि ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, अगर नहीं, हाँ
इसका ग्राफ कैसे बनेगा? क्योंकि ग्राफ आ जाए तो फिर लिमिट भी आ जाती है।
नहीं नहीं ग्राफ, अच्छा हाँ एक तो ग्राफ बन जाए या फिर डायरेक्ट पता हो आपको स्टैंडर्ड से हो ना। जैसे मान लो तुम लोग जानते हो कर्व, स्फीयर, सिलेंडर, ऐसे हमने लोअर क्लासेस पढ़े इसलिए पता है। साइक्लोइड उतना पढ़ा नहीं है इसलिए ज्यादा पता नहीं है ना इसके बारे में, ये है। तो अगर तुम 0 से 2 पाई में इंटीग्रेट करो तो क्या आएगा, जरा ट्राई करके बताओ। इसको 0 से 2 पाई में इंटीग्रेट करो, पूरा हम लोग चारों तरफ से ले लेते हैं, तो 0 से 2 पाई में इंटीग्रेट करके क्या होगा
सर ये साइक्लोइड का पिक्चर कैसे होगा मतलब?
जी? हाँ हाँ बनाता हूँ पिक्चर में तो,
सर मेरी क्वेश्चन स्किप हो रहा है, मतलब आपने देखा नहीं?
हाँ हाँ अभी आपके बाद में लिखे ना, वो पहले वाला भी कर रहे हैं, अभी आपसे पहले लोगों ने लिखे हैं तो आपका इसके बाद है। अभी देखते हैं ये 11 13 15 अभी आते हैं आपके क्वेश्चन। एक्चुअली इसमें क्या है ना, ग्राफ बनाओगे तो इसका मतलब ये है कि एक्स वाई का पॉइंट का कलेक्शन देखो क्या क्या पॉइंट बनाएगा ये। जैसे मान लो हमने x 0 और y 0 रख दे तो क्या होगा, साइन टी बराबर टी, तो 0 आ जाएगा, तो 0 डिग्री पे सब 0 है। तो इसका ग्राफ जो होता है एक्चुअली साइक्लोइड का ना, ग्राफ क्या आएगा, एक मिनट,
सर एक्स एक्सिस पे सर्कल हाफ हाफ बनता है दो बार, वैसे बनता है।
एक्स एक्सिस पे सर्कल हाफ हाफ दो बार बनता है। ओके, किसके रेस्पेक्ट में बनाते हैं एक्चुअली, मेन तो ये भी है ना, एक्चुअली कुछ इस तरह ग्राफ तो ऐसे जैसे मैंने 0 0 पे 0 हो गया, टी 0 रखा, अगर टी हालांकि यहाँ पे एंगल कुछ भी मान लो, अगर मैं 90 जैसे रख रहा हूँ तो ए पाई बाई 2 और कॉस 90 कितना होता है, साइन 0 1 कॉस 90 0 ए हो जाएगा। तो दोनों से 90 डिग्री पे वैल्यू ए पाई एक्स पाई इस तरह से आता है। तो ग्राफ तो रफली ऐसा होता है इसका, ये इस तरह से चल रहा होता है, मतलब रफली ऐसा चल रहा होता है। डिफरेंट पॉइंट पे हम चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे चूंकि एंगल है तो साइन का डोमेन क्या होता है ऐसे तो पूरा, तो ये जो एंगल है ना टी, तो एक्चुअली साइन और कॉस एंगल है, तो 0 से 2 पाई में तुम इंटीग्रेट करके देखो। एक्चुअली ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला भी है कि साइक्लॉइड का जो लेंथ ऑफ आर्क है वो एक्चुअली 8a होता है, तो ये आ जाएगा, ये डायरेक्ट फॉर्मूला भी है। अब तुम इसको प्रूफ करके देखो क्या आता है, 8a ही आएगा। तो यहाँ पे t की जो वैल्यू इस आर्क में, मतलब ये तुम्हें याद रखना पड़ेगा कि साइक्लॉइड में जो पैरामीटर है साइक्लॉइड में, उस पैरामीटर की वैल्यू 0 से 2 पाई होगी। पर चेक करके देखो तुम। अब ग्राफ का है तो इस तरह से बनेगा ये curve, actually moving curve actually है क्या ना, ये मूविंग कर्व है, पॉइंट मूव कर रहा ना, फिक्स नहीं है, तो यहाँ पे इस तरह का शेप बनता है इसका। तो थोड़ा ऑनलाइन चेक कर सकते हो, एक बार देख लो, आप समझ आ जाएगा, बुक्स में नहीं मिलेगा तो।
Sir मैंने
हाँ
ग्रुप में भेजा है।
अच्छा भेजा, देखते हैं। तो अच्छा साइक्लोइड देखो इस तरह ग्राफ है ये कि the curve generated by a point of circumference of a circle that rolls along the straight line, ठीक है। तो मतलब पॉइंट ऑन the circumference, देखो जैसे मान लो एक सर्कल है और ये एक सर्कल पे एक पॉइंट फिक्स कर दो तुम, कोई सर्कल कहीं पॉइंट फिक्स कर दो, कोई मान लो यही वाला पॉइंट है। अब इस पॉइंट को देखते इसको सर्कल को रोल कराओ तो ये पॉइंट कहां कहां जाएगा, तो उसका जो ट्रेस मतलब उसका जो लोकस है that forms the cycloid. समझ आया? जैसे एग्जांपल के लिए मैं बोल रहा हूं कि हमने एक यहाँ पे अभी सर्कल रख दिया, मान लो ये पॉइंट को तुम चेक करो, तो अब इसको घुमाओ, इसको क्या करो रोटेट, इसको घुमाओ, तो ये पॉइंट जहां जहां जाएगी तो जो शेप बनेगा, मान लो ये पॉइंट मैंने फिक्स कर दिया, अब इस सर्कल को तुम्हें क्या रोल कराना है इस लाइन पे, एक्स एक्सिस पे इसको रोल कराना है, तो वो पॉइंट जहां जहां जाएगी जो शेप बना रहा है तो वो ही ग्राफ हो जाएगा। वो पॉइंट जैसे जैसे मूव करेगी वो ग्राफ बनाता चला जाएगा। तो देखो घुमाओ, तुम इसको क्या करो क्या होगा, तो ऐसे कर करके ये ऐसे ऐसे मतलब ऐसा बनाता रहेगा कर्व, इस तरह कर्व बनेगा ये। जैसे ये दिखा भी रहा है कि एक पॉइंट को फिक्स कर दो और सर्कल को रोल कराते रहो लाइन पे, तो वो पॉइंट जैसे जैसे मूव कर रही है तो वो जो trace of that line is the graph of this cycloid. ठीक है, ठीक है। तो
सर इसका आंसर मैच नहीं कर रहा है सर।
क्या मैच नहीं कर रहा, किससे,
सर इसका आंसर 2 पाई ए है सर।
क्या है,
सर 2 पाई ए आ रहा है सर इसका आंसर।
किसका आंसर 2 पाई है? 8a आएगा, चेक कीजिए,
नहीं आ रहा।
8a ही आएगा। यहाँ मेरे पास सॉल्यूशन पड़ा है यहाँ पे, ठीक है ना, मैं सॉल्यूशन भेज देता हूँ। तो आपने
0 टू पाई करने पे सर आ जाए।
कितना करने पे 0 to
0 to pi.
पाई में आ रहा है, 2 पाई में नहीं आ रहा है।
Pi.
Sir पाई का तो पाई तो रहना चाहिए क्योंकि पाई तो है Already.
2 pi.
ओ ऐसा है, इतनी इसने
2 पाई में तो सर 0 आ जा रहा है।
2 पाई में 0 आ जा रहा है, ऐसा तो नहीं होना चाहिए।
हाँ सर। सर वो तो sir sine square plus cos square तो 1 हो रहा है, तो कैसे वो पाई तो रह जाएगा ना।
नहीं नहीं, यहाँ पे ये देखो प्रूफ इसने सही किया है, मैं तुम्हें भेजता हूँ एक फोटो ग्रुप में, देखो सही किया है प्रूफ, चेक करो इसका प्रूफ। देखो ग्रुप में मैंने भेज दिया है, इसको चेक करो, ये कैलकुलेशन ठीक किया है तो उससे आ जाएगा, ठीक है ना। देख लो उसमें सॉल्यूशन है, कैलकुलेशन ठीक है कि नहीं, उससे पता चल जाएगा। अगर गलत किया होगा तो
सर इसमें sir a 1 minus cos t का डेरिवेटिव नहीं किया इसने।
डेरिवेटिव नहीं किया है,
नहीं सर, डेरिवेटिव नहीं करके उसको गलत कर दिया।
नहीं नहीं किया है, आप ध्यान नहीं दे रहे, ध्यान से करो, खुद से कैलकुलेशन करो, समझ आएगा। इसका dx upon dt का डेरिवेटिव वही बनेगा, 1 माइनस कॉस बनेगा। चेक कीजिए ठीक से, आप खुद से कीजिए, उसको मैच कीजिए, उससे आ जाएगा। वो डी इसको डेरिवेटिव करोगे तो वही बन जाएगा, इसका डेरिवेटिव यही बनेगा ना, dx upon dt a cos 1 minus t हो जाएगा, a 1 minus cos t हो जाएगा, ठीक है। तो इससे कर लो, 0 से 2 पाई होगा, ऐसे याद रखना आप कि जो साइक्लोइड है ये इक्वेशन है इसकी, और इसमें 0 टू 2 पाई लोगे, करके देखो आंसर आ जाना चाहिए, तो आ जाएगा। कैलकुलेशन ठीक करोगे, भेजा उसमें चेक कर लो एक बार। चलिए अगला देखते हैं आपका, तो कौन सा था ये, 13 हो गया। 13 के बाद 15 कह रहा है कि सो 15th question है, तो 15 कह रहा है determine the value of k for which, ठीक है, determine the value of k for which system of equation this has only trivial solution. तो इसमें क्या दिक्कत है जी, ओनली ट्रिवियल सॉल्यूशन, तो ये हमारे पास मतलब ax बराबर 0 है, तो it has only मतलब 0 0 सॉल्यूशन है। तो ये तभी होगा सिस्टम में 0 0 सॉल्यूशन जब डिटर्मिनेंट ए नॉन जीरो होगा। डिटर्मिनेंट ए नॉन जीरो कब होगा, ये करो भाई, तो इसमें क्या दिक्कत है, डिटर्मिनेंट निकालो, नॉन जीरो कर दो। तो पता है ना इसके पास इस होमोजीनियस सिस्टम में दो ही पॉसिबिलिटी है, या तो यूनिक सॉल्यूशन या इनफाइनाइट सॉल्यूशन। तो यूनिक सॉल्यूशन मतलब 0 0।
सर इसका ऑप्शन में एरर लग रहा है सर, एक 2 आएगा सर।
अच्छा ओके, 1 माइनस के 1 के 3 माइनस के और 3 1 माइनस 1, यही है ना। अब इसको आप नॉन जीरो कर दो, अब सॉल्व करो, डिटर्मिनेंट जो भी आएगा उससे ही आंसर आएगा। तो ये कहना चाह रहा है x k minus 3 k minus 4 आए।
डिटर्मिनेंट सर इस k minus 2 into k minus k plus 3 है not equal to 0, तो फिर आंसर क्या मतलब
बाकी लोग भी चेक कर लीजिए क्या आ रहा है फैक्टर्स,
ये आ रहा है k not equal to -3 और not equal to 2 आ रहा है।
तो वही होगा फिर अगर ऐसा है तो यहाँ में
आंसर वही सर।
जी जी सेम ही आ रहा सबका, आप लोगों का
सर वही आया जो आंसर दिया है,
मतलब जो दिया है वो
वही आया आंसर।
अच्छा वही आया। अच्छा देखो भाई बाकी लोग सिंप्लीफाई करो, एक बार चेक कर लो।
सेम आंसर आएगा।
अब डिटर्मिनेंट नॉन जीरो करना है, डिटर्मिनेंट जीरो होगा तो only this solution, determinant zero तो infinite solution, it has only trivial solution. तो ओनली मतलब यूनिक सॉल्यूशन, ओनली ट्रिवियल मतलब यूनिक सॉल्यूशन, यूनिक सॉल्यूशन मतलब डिटर्मिनेंट नॉन जीरो। अब ये खोल के देखना पड़ेगा क्या बनता है। और कैलकुलेशन की बात, तो कैलकुलेशन मिस्टेक करोगे तो मिस्टेक होगा, ये है
वही आएगा सर, सही आंसर।
सही है ना। बाकी लोग देखो कैलकुलेशन मिस्टेक है आपका फिर। अच्छा यहाँ मैंने एक सही लिखा 3 1 माइनस 1, हाँ एक्स वाई जेड, चेक करो सही से चेक करो तुम लोग। तो यहां से अगर ऐसा बनता है कि k minus 3, तो इस टेस्ट में मतलब एरर्स कम है थोड़े, हाँ मतलब इस टेस्ट में मतलब गलतियां कम दिख रही हैं। तो <clears throat> k minus 4 is non zero, तो चलो तो यहां से क्या है ना, so k is not 3 and k is not 4, ठीक है, ये होना चाहिए। और नहीं लिख सकते यहाँ पे, ध्यान क्योंकि नॉन जीरो है तो जीरो रहता है तब और लिखते हैं कि आइदर this और दिस, यहाँ लिखना होगा एंड, ये ध्यान रखना। अगर मान लो ऐसे ऑप्शन बना दिया एंड भी और भी, तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा, है ना। So this product non zero होना चाहिए, तो गारंटी है k नहीं होना चाहिए एंड k 4 नहीं होने चाहिए, और नहीं। और कब होता है जब हम लोग ऐसा लिखते हैं k minus 3 k minus 4 is 0। अब ये जीरो होना है तो यहाँ पे या तो k 3 हो जाए या k 4 हो जाए, तो यहाँ ठीक है। तो यहाँ आप एंड नहीं लिख सकते, if you write and then it may be false. यहाँ आप और नहीं लिख सकते, आपको समझना पड़ेगा इक्वेशन का, है ना। तो प्रोडक्ट नॉन जीरो है तो both has to be non zero, product zero है तो either of them has to be zero, मतलब one of the factor has to be zero. Okay, 15 के बाद तो आपका शाम जो क्वेश्चन था हो गया। तो इधर बच्चा सयानी का 2 3 12 14, अब देख लो जो क्वेश्चन रह गया। 2 3 में क्या है, 3 तो हमने पहले डिस्कस कर लिया, आप देख लेना उसमें। तो 2 3 हमने पहले डिस्कस कर लिया। 3 में, अच्छा 3 में ना थोड़ा सा 3 में एरर है, क्योंकि यहाँ पे ना ये x है एक्चुअली, और x है तो इसमें 3 ही एलिमेंट है, होने कितने चाहिए 4, क्योंकि ये x है ना, सॉल्यूशन है एक्चुअली। तो 1 2 3 4, देखो होगा 1 + 2s, 2 + 3s, 3 + 4s, अगला 4 + 5s, ऐसा ले लो आप। तो उसमें जो मैंने लॉजिक लगाया, चूंकि यहाँ पे ये सॉल्यूशन स्पेस है, ठीक है ना, तो सॉल्यूशन स्पेस है और सॉल्यूशन स्पेस का जो डायमेंशन है ना यहाँ पे, मतलब जो आ रहा है वो 1 आ रहा है, मतलब इसकी नलिटी 1 है एक्चुअली, इस सिस्टम की नलिटी 1 है, तो नलिटी 1 है तो इसलिए रैंक 3 हो गई, क्योंकि A 5 × 4 की है, तो रैंक प्लस नलिटी बराबर नंबर ऑफ कॉलम्स, तो उससे आएगी। 2 में क्या है, for n belongs to natural number which of the following is true, इनमें से कौन सा ट्रू है, तो ये तो आप चेक कर सकते हो उसके लिए। For all except possibly finitely many n, for all x, तो कुछ नहीं करना, रैशनलाइज करना है लेफ्ट साइड को जस्ट। तो ये जो लिखा हुआ है आपका सेकेंड क्वेश्चन है, root under n plus 1 minus root under n, तो ये n plus 1 minus n upon root under n plus 1 plus root under n, तो ये होगा 1 upon root under n plus 1 plus root under n, ये आ जाएगा। अब इसके बारे में देखो ना, तुम खुद ही सोचो क्या होगा। तो ये जो क्वांटिटी है ये वाली एक्चुअली डिनोमिनेटर ज्यादा है तो वैल्यू कम है, तो लेस देन 1 बाई रूट एन ये होगा, देख लो, क्योंकि डिनोमिनेटर ज्यादा है ना इसका रूट एन, तो 1 बाई रूट एन से कम, बस हो गया।
सर ये क्वेश्चन ही समझ नहीं आ रहा, एक्सेप्ट पॉसिबल फाइनली मेनी मतलब क्या है?
अरे मैडम आपको इंग्लिश आता है ना, अब मैं इंग्लिश सर्विस पढ़ाऊंगा आपको। क्या लिखा है, for all except finitely many है, तो इसमें क्या समझाना है आपको बताओ मुझे, क्या समझ नहीं आ रहा। इंग्लिश तो आती होगी आपको, क्या समझाऊं इसमें।
मतलब सर ये मतलब क्वेश्चन क्या है, मतलब फाइनाइटली मेनी एन मतलब क्या, मतलब ये क्या कहना चाहता है, क्या क्वेश्चन ही समझ नहीं आ रहा।
ये कहना चाह रहा है कि शुरू के कुछ एन होंगे जहां पे होल्ड नहीं करेगा और लगभग हर एन के लिए होल्ड करेगा। ये जो ऑलमोस्ट, ये जो वर्ड यूज होता है ना, सीक्वेंस से कन्वर्जेंस क्या होता है, मतलब कहना चाह रहा है कुछ ऐसा हो सकता है, कुछ finitely many, for all except possible finitely many. तो मतलब n की हो सकता है 4 5 10 20 50 100 ऐसी वैल्यू होगी जिसके लिए सेटिस्फाई नहीं करेगी, उसके अलावा बाकी सारी वैल्यू के लिए सेटिस्फाई करेगी। हमारे पास कितने नेचुरल नंबर है, नेचुरल नंबर कितने हैं?
इन्फिनिटी।
इन्फिनाइट है। तो कह रहा है कि हर नेचुरल नंबर के लिए होल्ड करेगी, कुछ को छोड़ के। हो सकता है कि कुछ फाइनाइटली मेनी होंगे जिसको छोड़ देंगे, तब भी कितना बचेगा, तब भी इन्फिनाइट बचेगा। इन्फिनाइट में फाइनाइट घटा दो, इन्फिनाइट रहेगा। तो ये कहना चाह रहा है कुछ को छोड़ के ऑलमोस्ट सबके लिए होल्ड करेगी ये। तो मैंने कहने का मतलब है हाँ, फॉर लार्ज एन, थोड़े से एन लार्ज हो जाएगा तो उसके लिए होल्ड करेगा। आप चेक करके देख लीजिए। जैसे एन को अगर 1 रखेंगे तो ये 0 हो गया, 1 रखेंगे तो ये ज़्यादा, ऐसा ट्रू है सबके लिए दिख रहा है ऐसे तो, लेकिन वैसा आप चेक कर सकते हैं ना। तो कह रहा है except for all except possibly finitely many, हो सकता है कुछ वैल्यूज आपको मिल जाए जहां पे ट्रू ना हो, अदरवाइज सबके लिए होल्ड करेगा। ओके, नेक्स्ट क्या है भाई, आगे देखो पहले। तो यहाँ पे 12 14 12 में क्या है कि limit h tends to 0 a to a plus h e की power minus t square upon h d t, और ये बता रखा है 1 के इक्वल है, तो बताओ a क्या होगा। तो अभी तुम h को 0 रखोगे तो a to a ये 0 अपॉन 0 का फॉर्म है। तो जब 0 अपॉन 0 का फॉर्म होता है तो हम लगाते हैं L hospital rule. तो यहाँ L hospital rule लगा लेते हैं। तो आपको h के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है, डिनोमिनेटर 1 हो जाएगा। यहाँ h के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है तो e की power minus a plus h का होल स्क्वायर और इंटू h का डेरिवेटिव 1 हो जाएगा। बाकी अगर लिखूंगा e की power minus a square, a का डेरिवेटिव 0 हो जाएगा, क्योंकि हम h के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे। ये हो गया, this is equal to 1। तो यहां से h को 0 रख दीजिए, तो e की h को 0 रख दो जहां जहां, ये तो 0 हो गया खुद ही। अब
वो तो सर फिर जीरो हो रहा है ना।
तो यहां से क्या 0 हो जा रहा है,
Sir e to the h zero करने से सर वो तो sir e to the power minus a square minus e to the power minus a square, वो तो जीरो हो गया ना।
ये क्या है, ये this into क्या लिखा हुआ है?
अच्छा हाँ जीरो, अच्छा मैंने फिर गलती की थी। अच्छा
आपको लेबनिज रूल पता है ना, Leibniz rule of differentiation under integral sign. तो यहाँ h variable है, a constant है, तो अपर लिमिट ये पुट करेंगे माइनस this, तो ये 0 हो गया पूरा। तो इसको क्या लिखना है,
सर अच्छा सर मैंने गलती की थी। अच्छा
सो a बराबर यहाँ पे 0 हो जाएगा। ये सब सीखो आप, डिफरेंशिएशन अंडर इंटीग्रल साइन का क्या है।
14 में क्या है जी, कोई भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं। तो इवेलुएट the integral, अब ये है y square upon this, okay, तो हमें इंटीग्रेट करना 0 to 1 by x। तो अभी y के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट करने पे तो पहले ऑर्डर चेंज कर लो, तो change the order of integration. अब ट्राई करते हो?
Sir order चेंज करने से सर फिर भी कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म आ रहा है सर, कुछ और शॉर्टकट टेक्निक्स।
नहीं नहीं, मुझे कोई शॉर्टकट टेक्निक नहीं आता, जो सिलेबस में है वही आता है मुझे, ठीक है ना, कोई शॉर्टकट टेक्निक नहीं। अब पहली क्लास में थोड़ी हो आपकी 1 2 3 4 काउंट कर लो, हो गया। अब जिस लेवल पे उस लेवल पे तो जानना पड़ेगा ना। शॉर्टकट टेक्निक क्या होगा फिर, मैं तो फिर से वही आंसर दूंगा कि वरना वो ऐसा है। अभी CUET में होता है ना, पिछले साल क्या हुआ था, CUET exam में 200 क्वेश्चन है, शायद 2 घंटे थे, तो 120 मिनट में 200 क्वेश्चन करने थे। अभी जो CUET 2024 का एग्जाम है उसमें क्या है, क्या 25 क्वेश्चन हटा दिया ना उसने शायद, नहीं 100 क्वेश्चन थे और I think 2 घंटे थे ना, 100 क्वेश्चन पिछले साल 100 क्वेश्चन से 2 घंटे, 120 मिनट में 100 क्वेश्चन करने हैं, तो वहाँ ऑन एवरेज लगभग 1 मिनट एक क्वेश्चन का है। तो एग्जाम में उस लेवल के ही क्वेश्चन आएंगे। फिर अभी क्या है 1 आवर 45 मिनट CUET का है और 75 क्वेश्चन आएंगे, तो यहाँ भी एवरेज लगाओगे तो 1-1.5 मिनट एक क्वेश्चन को मिलता है, तो उतना ही है। आपके एग्जाम में 60 क्वेश्चन है और 3 घंटे 180 मिनट, एक क्वेश्चन में 3 मिनट लगता है। तो ऐसा थोड़ी है कि सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे 3 सेकंड में सॉल्व हो जाएंगे, तो एग्जाम फिर 60 सेकंड का होगा या 180 सेकंड का होगा, इस तरह से। तो आपको अगर 3 घंटे में 60 क्वेश्चन सॉल्व करने के दिए जा रहा है और तो भी अच्छे अच्छे बच्चे 50 नंबर ला रहे हैं, तो इसका क्या मतलब है? अगर इतने शॉर्टकट ट्रिक होते दुनिया में तो एग्जाम में बच्चा 100 में 100 लाता। तो कोई ऐसा थोड़ी, आपको सीखना पड़ेगा, प्रॉपर वे है वो सीखना पड़ेगा, हर क्वेश्चन का शॉर्टकट थोड़ी है। तो यहाँ पे सीखिए, ट्राई कीजिए इसको, क्या प्रॉपर वे है, ऑर्डर चेंज करना है। बाकी लोग जैसे कर रहे हैं आपको वैसे ही करना पड़ेगा, कोई अलग तरीका थोड़ी है। तो यहाँ से 0 से 1 है, अब ऑर्डर चेंज कीजिए इसका। ऑर्डर क्यों चेंज करना पड़ रहा है? क्योंकि y y y, यहाँ y 3 बार है, तो इससे क्या होगा कि अभी इंटीग्रेट करना कॉम्प्लिकेटेड हो रहा है। अगर x एक बार ही है तो इंटीग्रेट करना आसान है x के रेस्पेक्ट में, तो dx dy कर देंगे, ये चीज है ना। तो अब क्या करना है, इसका ऑर्डर चेंज कर लीजिए, यहाँ पे ग्राफ बनाएंगे अब। मतलब ये सब सिंपल कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन है, इसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं है बहुत ज्यादा कि आपको समझाऊं कुछ मैं, बस कैलकुलेशन करवा रहे हो आप, ये है। और ये सब अभी तक आपको सीख लेना चाहिए कैसे कैलकुलेशन करते हैं, तो कोई कॉन्सेप्ट थोड़ी है कि y और इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन आपने किए होंगे पहले। और x की वैल्यू 0 से 1 है, तो इसमें ट्राई कीजिए, इसमें क्या आएगा, y बराबर 1 बाई एक्स है, तो हम लोग क्या करते हैं, ग्राफ बनाएंगे, तो y बराबर 1 बाई एक्स और y more than 0, ठीक है, और x की वैल्यू 0 से 1 है ना, तो x 0 से 1 है और y आपका ये है 0 से, तो ये वाला रीजन हो जाएगा जी, ठीक है, देख लीजिए। तो अभी ये हमारे पास है, अभी क्या है, ऐसा ग्राफ हमने क्या बनाए हैं, तो अभी हमने जो किया है इसमें ऐसा है कि ये वाला रीजन है ना कि y बराबर हमारे पास, ठीक, सो ये आ जाएगा। सो y बराबर 0 से y बराबर 1 बाई एक्स, ये था। अब हमें x के रेस्पेक्ट में करना है तो ऐसा लिखना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो x क्या हो जाएगा, 0 से 1 बाई y, ठीक। अच्छा, लेकिन यहाँ दो पार्ट में करना पड़ेगा ना, एक ये 0 से 1 बाई y, यहाँ पे क्या है, जब x 1 है तो y 1 है, तो ये 1 है यहाँ पे, और 1 के आगे हमें ये करना, दो रीजन में ब्रेक करना है। तो अभी मैं ऊपर वाले रीजन पे कर रहा हूँ, तो ऊपर वाले रीजन पे क्या है, 0 से 1 बाई y और y की वैल्यू 1 से इन्फिनिटी, 1 से इन्फिनिटी, ये इस लाइन के ऊपर का रीजन है। अब ग्राफ बनाएंगे, आपको दिख रहा होगा क्या हो रहा है। अब ये तो रेक्टेंगल हो गया ना, तो रेक्टेंगल पे तो इजी है। तो ये हो गया y square upon x plus y whole square root under 1 plus y square, ठीक। अब क्या होगा कि प्लस, ये अपर हुआ था, प्लस अब आप इस लोअर रीजन पे करेंगे, सो dx dy, तो यहाँ x की जो लिमिट है 0 to 1 और y की जो लिमिट है क्या आएगी जी, क्योंकि ये तो 1 मिल गया ना, तो x 0 to 1 और y भी 0 to 1 है ना, y भी 0 to 1। अब ये y square upon x plus y whole square root under 1 plus y square, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं, तो क्या करना है, पहले x के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे, तो
सर ये कर लूंगी सर फिर।
यहाँ 1 अपॉन एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन, ये सारे बाहर आ जाएंगे, 1 अपॉन एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन माइनस 1 बाई एक्स, फिर x को 1 बाई वाई रखेंगे, फिर वो कैंसिल हो जाएंगे टर्म्स कुछ, तो फिर आसान हो जाएगा। अब इसको करके देखिए, सॉल्व सिंप्लीफाई कीजिए। तो x के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना आसान है क्योंकि एक बार ही x है, तो y वाले टर्म सारे बाहर कर दो। अभी आपको सिर्फ x के रेस्पेक्ट में इसको इंटीग्रेट करना है 1 अपॉन this को, बाकी बाहर हो जाएंगे। आप ट्राई करके देखिए, ट्राई करेंगे तो सीखेंगे, ये है। और ट्राई करके आइए, फिर देखिए कहाँ पे डाउट है, फिर दोबारा पूछिए आप, ये चीज़ है। नेक्स्ट क्या है जी, 16, 24, 21, तो ये कौन सा था? 16 क्या है? ओके, 16 कह रहा है कि an आपके पास है that an is n plus 1 by n summation n from 1 to infinity और -1 की power n plus 1 a n plus 1 upon n factorial, ठीक है, इस तरह से। So n plus 1 by n summation है ना, n 1 to infinity minus 1 की पावर n plus 1 और n plus 1 upon n factorial. Okay, तो पूछा which of the following is true for the series। तो हालांकि एक्चुअली ऐसा है ना, ये तो सीक्वेंस सीरीज के टर्म्स में लिखा है, ठीक है, a n a n plus 1 के टर्म में लिखा है। अच्छा, which of the following is true for the series? नहीं, एक्चुअली यहाँ पे ना <laughs> थोड़ा सा लिखने में देखिए यहाँ कॉमा है एक्चुअली, अब समझिए आप, a n is given this and they are asking about this, अब तो आप कर पाएंगे ना, तो यहाँ थोड़ा वो है, ये बीच में कॉमा है जो कि यहाँ पे मिस किया है, this is comma, कि a n आपको गिवन है and then they are asking about this, कि what about this series, what can you say about this, ये है, कन्वर्ज करेगी नहीं करेगी, इस तरह से है। तो आप ट्राई कीजिए, समझ है ना क्या करना है, ऐसा है एक्चुअली। Then आपको बताना था, आप पुट कर लीजिए वैल्यू, मैं सॉल्व करूं या ट्राई करेंगे बताइए, इसमें क्या करना है, पुट करके देखिए, कोई टेस्ट लगाइए हो जाएगा, सम निकाल लेना,
यस सर, हो जाएगा।
ठीक है ना, ये n square plus 1 upon n है, बस आप n plus 1 निकाल के रख दिए जो भी होगा, और सिंप्लीफाई करेंगे तो आ जाएगा सम, तो e की पावर x के एक्सपेंशन पे कहीं ना कहीं फिट हो जाएगा। देखिए, नहीं तो फिर पूछिए दोबारा, होता है तो, नहीं होता है तो। 30 और क्या आगे रह गया, 24, देखते हैं रुको, 21, 21 कह रहा है कि
सर 19 देख लीजिए, 19।
अच्छा 19, तो क्या है भाई 19 में, an urn contains balls numbered 1 2 3, ठीक है ना, एक अर्न है जो कंटेन करता है बॉल जिसका लिखा है इस पे 1 2 3। First a ball is drawn from the urn and then a fair die is, मतलब fair coin is tossed, coin miss हो गया है, so fair coin is tossed number of times shown on the drawn ball. Okay, तो मतलब आपके पास 3 बॉल है, एक बॉल निकालेंगे या तो 1 आएगा या 2 आएगा या 3 आएगा, तो जो भी नंबर आया उस बॉल पे उतनी बार एक फेयर कॉइन को आप टॉस कर रहे हैं। तो पूछ ये रहा है आपसे कि then expected number of heads is, क्या दिक्कत है? तो <clears throat> यहाँ पे इवेंट है एक तो पहले कि आपके पास क्या आएगा कि डाई पे 1 आ रहा है, मतलब बॉल पे 1 आ रहा है, बॉल 1 वाला आएगा। E2 का मतलब जो बॉल है जिसपे 2 लिखा है वो आएगा। E3 का मतलब है कि बॉल जिसपे 3 लिखा है वो आएगा। ये 3 पार्टीशन है। अब आपको बोल रहा है कि एक फेयर कॉइन को टॉस किया उतनी बार, जो भी नंबर आया उतनी बार टॉस किया हमने, ठीक है। So what is expected number of heads? तो x है नंबर ऑफ हेड्स, ये पूछ रहा है। तो यहां पे जो तरीका होगा, अब आपको कंडीशनल सोचना है। जैसे मान लो कि एक्सपेक्टेड नंबर ऑफ हेड्स है ना, तो अगर पहले में बॉल 1 निकला मान लो, तो बॉल 1 निकलने की क्या प्रोबेबिलिटी है?
1/3।
हाँ, तो 1/3। अब अगर बॉल 1 निकला तो क्या प्रोबेबिलिटी है, तो बताओ कि कितने हेड आएंगे। अगर मैं expected number of heads, so maybe 0 1 2 3, यही तो बनेगा, है ना। चलो, मतलब जैसे मैक्सिमम 3 बार टॉस करोगे आप कॉइन को, अगर बॉल 3 निकला होगा तो बॉल 3 निकला होगा तो उस फेयर कॉइन को हम 3 बार टॉस करेंगे, तो 3 बार टॉस करेंगे तो उसमें भी मैक्सिमम 3 बार हेड आ सकता है। तो ये चीज है। अब मुझे इसका पीएमएफ निकालना है, तो हमें EX चाहिए। तो क्वेश्चन तो है कि what is EX, this is the question, what is EX। लेकिन EX निकालने के लिए आपको पीएमएफ निकालना है, तो प्रोबेबिलिटी x बराबर 0। चलो इस पे ट्राई करता हूँ, देखो ध्यान से। अब तो इसमें अब इसमें एक्चुअली <laughs> अब आपको पता है क्या है, इसमें टोटल प्रोबेबिलिटी लगेगा यहाँ पे। अब समेशन प्रोबेबिलिटी ऑफ ई, ठीक है ना, EI into x बराबर 0 given EI, I from 1 to 3, ये होगा।
अरे यार।
फिर ऐसे ही सेम 1 पे लगाओ, सेम 2 पे, समझ रहे हो, सेम 1 पे, फिर यही 2 पे, तो यहां से क्या आ जाएगा आपका पीएमएफ आ जाएगा। और जब पीएमएफ आ गया तो क्या हम मीन नहीं निकाल लेंगे, 0 1 2 3, ये पीएमएफ है और आपको प्रोबेबिलिटी यहां से निकालनी है, तो ये इसको कैलकुलेशन करेंगे, प्रोबेबिलिटी आएगी। बताओ हो जाएगा, सॉल्व करूं 19 जो है, समझ पा रहे हो?
बोलो भाई, या एक करके दिखा दूं, एक पूरा करके दिखा देता हूँ ना 0 के लिए, बाकी आप 1 के लिए, 2 के लिए, 3 के लिए ट्राई करना। तो 1 के लिए मैं करके दिखा देता हूँ। तो देखो इसको खोलोगे तो 3 टर्म है यहाँ पे, है ना। आई को 1 रखना है, प्रोबेबिलिटी ऑफ E1, तो 1/3, अच्छा EI तो 1/3 बाहर, इंटू x बराबर 0 गिवन E1। तो अगर बॉल 1 निकला था तो एक बार टॉस किया कॉइन को, और कॉइन को एक बार टॉस कर रहे हैं तो सैंपल स्पेस क्या होगा, हेड या टेल। तो इसमें पूछ रहा है कि हेड एक बार भी नहीं आया, नंबर ऑफ हेड है ना ये, तो एक बार भी हेड नहीं आया मतलब टेल आया, टेल आने की प्रोबेबिलिटी 1/2, फिर 1/3 E2। अब अगर दूसरा बॉल 2 निकला होगा तो उसमें दो बार कॉइन को टॉस किया, दो बार कॉइन को टॉस किया तो 4 आउटकम्स हैं, H H, H T, T H, T T। बोल रहा है x बराबर 0 मतलब एक भी हेड नहीं आया तो मतलब टी टी आया, तो 1/4। फिर अगला 1/3 इंटू, अब 3 का आउट 8 आउटकम आएंगे, एक भी हेड नहीं आया तो मतलब टी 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 आया तो 1/8। इस तरीके से समझ पा रहे हो। तो ये आ गया प्रोबेबिलिटी x बराबर 0। ऐसे निकलेगा प्रोबेबिलिटी x बराबर 1, फिर x बराबर 2, x बराबर 3 और करके। बताओ भाई विकास, आपका डाउट है ना, होगा कि नहीं, कर पाओगे आगे?
हाँ सर, हो जाएगा। मैं एक ही बार यही किया था बस, एक्स के लिए जीरो पे।
नहीं नहीं, हमें तो एक्सपेक्टेशन निकालना है ना। तो ये सपोर्ट आया, x random variable है तो ये सपोर्ट है, ये पीएमएफ है। तो मीन निकालने के लिए क्या चाहिए, समेशन xi pi, तो xi into pi चाहिए हमें, ये चीज है।
यस, मैं एक ही बार में कर दिया था यही प्रॉब्लम।
जी जी 21 देखते हैं, चलिए। 21 कह रहा है कि यहाँ पे कि x1 x2 this be a sequence of IID non negative random variable, इस तरीके से कि expectation of log x square finite है। अच्छा, Zn दे रखा है, ये क्या है, प्रोडक्ट है, अच्छा कि इनटू रूट एन है कि पावर है, क्या है ये, x1 x2 xn this be a sequence of IID non negative random variable, ये है Zn, चलो ये प्रोडक्ट ही मान लेते हैं। तो पूछना क्या चाह रहा है ये, x1 x2 x3 x this into root n, then for a positive constant c can be chosen such that random variable this has a non degenerate limit distribution f। अच्छा, जहां c e की पावर म्यू है, माइनस म्यू है, ओके। तो मतलब ये कहना चाह रहा है कि C Z N इस पूरे की पावर है रूट अंडर एन, ठीक। और इसका जो सीडीएफ है ना, एफ है, तो इसका सीडीएफ क्या होगा? मतलब ये पूछना चाह रहा है कि इसका सीडीएफ जो है किसके इक्वल है, और लेकिन यहाँ पे ये नहीं बताया एक्साइज क्या है, तो एक्साइज का कुछ नहीं बताया। Okay, non negative random variable है बस, और Z n x1 x2 xn into root n, into root n बाहर क्यों लिखा है? रूट एन तो नहीं होगा, मतलब पावर 1/n होगा। ये जेड एन जो है ना ज्योमेट्रिक मीन है एक्चुअली, है ना, तो ज्योमेट्रिक मीन है, तो अगर मैं लॉग लूंगा ना तो यहाँ से ये आ जाएगा, फिर लॉग में से इसका मीन घटाएंगे, हाँ, क्योंकि अगर मैं लॉग, तो यहाँ एक तो मुझे ये लग रहा है इस क्वेश्चन में, क्योंकि ये टाइपिस्ट की गलती है, तो यहाँ पे मुझे लग रहा है कि जो ZN है वो हमारे पास है x1 x2 xn की पावर 1/n, जिसको रूट एन समझ लिया है, मुझे ऐसा लग रहा है, तो 1/n, तो यहाँ से जो लॉग लोगे ना तो क्या होगा, जब आप लॉग लोगे लॉग ऑफ zn, तो ये आ जाएगा 1/n summation log xi, I from 1 to n। ठीक, अब यहाँ से और वहां भी जो है CZN जो होगा, CZN इसकी पावर भी 1/n ही होगी, तो यहां से क्या आएगा, this converges has, अच्छा converging this random variable this has a non degenerate limit distribution f। अच्छा, तो इसका CDF f है, तो इसका CDF f तो किसके इक्वल आएगा CDF, ऐसा पूछना चाह रहा है। CDF is equal to what, तो मुझे इसका CDF चाहिए।
और सिग्मा तो क्वेश्चन में है ही नहीं, तो यहाँ सिग्मा ऑप्शन में कहाँ से आ गया? सिग्मा क्वेश्चन में नहीं है ना, बोला है कि तो ये सिग्मा कहाँ से आया होगा और जेड आई क्या है? किसने सॉल्व किया आप लोगों में से? क्योंकि इसमें मुझे थोड़ा क्वेश्चन में मिस्टेक सा लग रहा है। एक तो यहाँ मुझे गलती लग रही है 21 में, तो इसमें मिस्टेक है, इसको करेक्शन की जरूरत है, तो इसको अभी छोड़ दो, इसको इग्नोर करो। 21 में मिस्टेक है। अगला क्या है 22। 22 में क्या है कि for a given bivariate data xi yi analyst A fits y on x। अच्छा, कह रहा है कि 22 में दो एनालिस्ट है, एक फिट कर रहा है y on x जो कि है alpha naught alpha naught plus alpha one x i, ये मॉडल फिट कर रहा है वाई आई को, है ना। तो अभी मैं सीधा मॉडल लिखता हूँ, ये है। और दूसरे वाले फिट कर रहा है x बराबर beta naught plus beta one y। Okay, so ना पहला रिग्रेशन मॉडल है y on x, दूसरा मॉडल है x on y, और y on x, x on y। Using least square estimation method, then which of the following pairs is possible for alpha 1 beta 1? तो अल्फा 1 बीटा के लिए कौन सा पॉसिबल वैल्यू है? तो आप क्या जानते हैं alpha 1 cap beta 1 cap है, तो ये अल्फा 1 का एस्टिमेटर क्या है, याद है आपको? Covariance of
Covariance of x y.
X and Y one variance of X.
upon variance of x, और बीटा 1 का क्या है? Covariance of x y upon variance of y। Okay, तो यहां पे पूछ रहा है कौन सा पॉसिबल वैल्यू है।
तो आपको पता है इसका प्रोडक्ट क्या होता है, इन दोनों का प्रोडक्ट यही तो है, regression coefficient x on y, regression y on x। तो ये जो अल्फा 1 है that is जिसको मैं नोटेशन यूज करता हूं जब लोग वो देख रहे थे क्वेश्चन, तो b y x and beta 1 is b x y।
B Y
तो regression coefficient x on y, regression coefficient y on x। तो ये बी वाई एक्स मतलब regression coefficient y on x and x y regression coefficient on x on y। तो यहां से इसका प्रोडक्ट जो होता है इन दोनों का, तो अल्फा 1 बीटा 1 का जो प्रोडक्ट होगा वो आर स्क्वायर के होगा, कोरिलेशन कोएफिशिएंट के इक्वल। इन दोनों को मल्टीप्लाई करो जरा, तो अगर आप यहां से इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे अल्फा 1 अल्फा 2 को, तो कोवेरियंस का स्क्वायर इनटू वेरिएंस, तो एक्चुअली कोवेरियंस अपॉन दोनों का वेरिएंस आ गया ना, तो ये एक्चुअली are square के इक्वल है, मतलब जो कोरिलेशन कोएफिशिएंट है एक्स वाई के बीच का उसके स्क्वायर के इक्वल है। तो अब इसकी वैल्यू are square की वैल्यू 0 और 1 के बीच में होती है। तो आप चेक कर लीजिए ऐसा कौन कौन सा ऑप्शन है जहां पे प्रोडक्ट करने पे वैल्यू 0 और 1 के बीच में आए, बताइए। और एक और चीज, अल्फा 1 बीटा 1 are, इन तीनों का साइन सेम रहेगा, या तो तीनों पॉजिटिव होंगे या तीनों नेगेटिव होंगे। तो r is like root under this, ये समझ लो r is like root under alpha 1 beta 1, ये है। तो मतलब यहां से बोलूं तो r is root under b x y into b y x। So तीनों का साइन सेम रहेगा। तो पहली बात देखो, सी डी तो ऐसे ही out, sorry A and C तो ऐसे ही आउट हो गया, क्यों? क्योंकि एक ही रिग्रेशन लाइन, मतलब रिग्रेशन लाइन अगर है तो b x y, b y x and r all three have the same sign, ठीक। तो यहाँ ये देखो साइन चेंज कर दिया ए और सी ऑप्शन में, ए सी आउट हो गया। अब बी डी हो सकता है ट्रू, दोनों में सेम साइन है, तो प्रोडक्ट करके देखो बी डी में प्रोडक्ट क्या आ रहा है, इसका प्रोडक्ट क्या आ रहा है, तो हाफ इंटू 5/2, 5/4, 1 से ज्यादा है प्रोडक्ट आना चाहिए, तो बी आउट हो गया, तो डी सही है। किसी को डाउट है तो पूछिए। चलो तो आगे बढ़ते हैं। चलो आगे जो हमारे पास होगा अब तो 22 हो गया, 22 के बाद 26, तो जो 26 है, 24, हाँ 24 कह रहा है कि हमारे पास कि 24 भी था ना, हाँ।
sir 24।
तो 24 कह रहा है कि find for the PDF this, तो ये एक्चुअली कॉची डिस्ट्रीब्यूशन है, थीटा है ना कॉमा 1, ठीक है।
तो then Cramer Rao lower bound of variance of an unbiased estimator of theta for the random sample unit size. तो यूनिट साइज मतलब साइज 1 है ना, साइज 1। तो सिंगल रैंडम वेरिएबल है आपके पास, तो आपसे पूछ रहा है CRLB of theta, तो क्या होगा, 1 डेरिवेटिव अपॉन I theta. अच्छा, तो यहाँ प्रॉब्लम आ रही है एक्सपेक्टेशन में, है ना। ओके, तो यहाँ से क्या बनेगा, 1 अपॉन एक्सपेक्टेशन ऑफ माइनस लोगे, so d2 d theta square log likelihood function, ये चीज है। तो लाइक्लीहुड फंक्शन यहाँ क्या बनेगा, सो 1 अपॉन है, सो 1 अपॉन प्रोडक्ट है ना, प्रोडक्ट रहेगा तो पाई की पावर n, और फिर ये पाई अलग है और प्रोडक्ट अलग है, नोटेशन वही है।
सिंगल ही सैंपल है,
हाँ
सैंपल यूनिट साइज का है ना।
हाँ, अच्छा तो 1 ही है ना, ठीक है। तो जब सैंपल 1 है तो पीडीएफ ही लाइक्लीहुड फंक्शन है, yes. So 1 upon pi into 1 plus x minus theta whole square, ठीक है ना। तो यहां से आ जाएगा, तो पीडीएफ ही लाइक्लीहुड फंक्शन है ना, जो पीडीएफ है वही लाइक्लीहुड फंक्शन है। तो यहां से क्या आएगा हमारे पास अब, तो लॉग ले लो यहाँ पे, सो लॉग लाइक्लीहुड फंक्शन आ जाएगा minus log pi minus of, अच्छा मेन इशू तो एक्सपेक्टेशन का है नहीं, तो यहां से
सर वो x upon x minus theta square ऐसा कुछ कॉम्प्लिकेटेड आ रहा है टर्म, डबल डेरिवेटिव फाइंड कर।
बनेगा। अच्छा ओके, तो यहां से ये बनेगा, लॉग लेंगे तो यहाँ से आप डिफरेंशिएट करते हैं एक बार, so d upon d theta log likelihood function, so ये जीरो हो जाएगा, तो लॉग का 1 बाई एक्स। सो अभी क्या किया हमने, पहले लॉग का डेरिवेटिव हुआ, अब इसका करेंगे तो 1 का 0, तो आ जाएगा 2 टाइम x minus theta, ठीक। और डिफरेंशिएट थीटा के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो -1 भी होगा, तो ये प्लस कर देगा, ठीक है। सो अभी ये बना, अब क्या करना है हमें, एक बार और डिफरेंशिएट कर लो चाहो तो, या अभी अगर ऐसा सोचोगे ना अभी क्या है, तो ऊपर हमारे पास है 2 टाइम, ठीक है। तो यहां से ठीक है, 2 time x minus theta upon 1 plus x minus theta whole square. Okay, तो अरे ये बताओ x minus theta का डिस्ट्रीब्यूशन क्या होगा, स्टैंडर्ड कॉची। ओके, तो x minus theta is standard Cauchy, मान लो y x minus theta भी, तो स्टैंडर्ड कॉची है, तो मुझे चाहिए e of y upon 1 plus y square, इसका तो फॉर्मूला होता है I think. So y is standard Cauchy, तो स्टैंडर्ड कॉची में जरा करो इसको, क्या बनेगा ये? डायरेक्टली एक दो ऑप्शन है ना, तो या तो डबल डेरिवेटिव करके लो या सिंगल डेरिवेटिव करके भी हो जाएगा। तो सिंगल डेरिवेटिव करेंगे तो होल स्क्वायर करना पड़ेगा, फिर होल स्क्वायर करके, अच्छा होल स्क्वायर करके फिर वो करना पड़ेगा, होल स्क्वायर करके मीन लेना पड़ेगा, है ना। इसमें क्या आई थीटा, क्या आई थीटा का फॉर्म क्या होता है, डबल सिंगल डेरिवेटिव करेंगे तो expectation d upon d theta log likelihood function, इस पूरे का होल स्क्वायर रहता है ना सिंगल डेरिवेटिव फॉर्म में, जब एक बार डिफरेंशिएट करते हैं तो स्क्वायर करना पड़ेगा उसका।
कैंसिल हो जाए।
तो ये है स्क्वायर का, देखना फॉर्म एक बार ठीक से देख लो, कहीं मिस्टेक कर रहा हूं मैं, तो वैसा हो जाएगा। इसका स्क्वायर करना पड़ेगा, फिर वो डिफरेंशिएट करना है। तो आप चाहो तो ये भी कर सकते हो कि इसका स्क्वायर कर दोगे तो स्क्वायर हो जाएगा। अब इसका लेना है एक्सपेक्टेशन, तो एक्सपेक्टेशन लेना है तो आई थीटा इसका एक्सपेक्टेशन हो जाएगा। सो जो आई थीटा है वो हो जाएगा एक्सपेक्टेशन, ये बन, इसका स्क्वायर कर देंगे तो 4 time y square 1 plus y square का होल स्क्वायर। तो ये तो इंटीग्रेट किया जा सकता है, ये इंटीग्रेट कर पाएंगे, तो यहां से आएगा integration 4y square upon 1 plus y square का होल स्क्वायर, और उसका पीडीएफ क्या है 1 by pi 1 plus y square d y. Support क्या होता है ये निकालना है आपको।
यस सर, हो जाएगा यहाँ से, कर लो, बहुत।
तो यहां से हम लोग हाँ इंटीग्रेट थोड़ा करना है, फिर उससे आई थीटा आ जाएगा, फिर वो पुट कर लेंगे। तो हालांकि एक तो ये है कि कोई नंबर आ जाएगा, ओके इसलिए नंबर ही है क्योंकि ये थीटा से फ्री हो गया ना, तो एक नंबर आ जाएगा फिर ये है। तो बस समहाउ या तो एक बार और डिफरेंशिएट करने की हिम्मत है, चूंकि मैं नहीं किया क्योंकि ये क्वोशेंट रूल लगाना पड़ेगा, तब भी ऐसे ही कुछ बनेगा, बनेगा ऐसा ही कुछ तब भी, तो उस तरह से है। तो या तो स्क्वायर करके वो ले लो आप, या डायरेक्टली दो फॉर्म है तो हो जाएगा, यहाँ से ट्राई कीजिए।
26 बस थोड़े पेशेंस चाहिए, शुरू में देख के डर लगता है, कंटिन्यू करते हैं तो पेशेंस रख के ट्राई करते हैं तो कई बार हो जाता है। 26 है ये है। तो एग्जाम में अगर ऐसा शुरू में नहीं हिम्मत का आपको दूसरे क्वेश्चन में स्टार्ट करो, जैसे आपको लगता है टाइम लगेगा तो ये वो बाद में स्टार्ट करेंगे सॉल्व करना उसको, पहले हम बाकी क्वेश्चंस कर लेंगे जो हम कर सकते हैं कम टाइम में। For odd samples of size n from uniform 0 1। देखो फिर से ये कह रहा है odd sample of size n, तो मुझे प्रॉपर सॉल्यूशन लिखना नहीं है, तो मैं क्या करूंगा अपने कंफर्ट के लिए n को 3 मान लूंगा, नो प्रॉब्लम 1 भी ले सकते हो। तो ऑड कहा ना, मैं 3 मान लिया, चलो तो odd sample of size n, या अगर 1 ले लूंगा तो सिर्फ x हो जाएगा। तो मान लो चलो x1 x2 x3 uniform 0 1 है, IID ये हमारे पास है। अब ये कह रहा है कि variance of the distribution of the median is, जो मीडियन का डिस्ट्रीब्यूशन आएगा उसका वेरिएंस क्या है। तो बताओ पहले तो इसको तुम ऑर्डर में चेंज कर लोगे, x1 x2 x3, याद है ना बचपन में क्या करते मीडियन कैसे निकालते थे। मेरे पास 3 नंबर है तो पहले मैं इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिख लूंगा, फिर चेक करूंगा मिडल वन कौन सा है, and that will be the median. Same यहाँ पे करना है। तो मेरे पास 3 रैंडम सैंपल था, ऑर्डर STATISTICS में अरेंज कर लिया, 3 है तो ये मीडियन है इसका, ठीक है जी, मीडियन ऑफ सैंपल। तो मीडियन का मतलब हो गया y, मान लो सेकेंड ऑर्डर STATISTICS. अब आपसे पूछ रहा है कि what is the variance of y, क्या निकाल पाएंगे जिनका डाउट है बताइए। हाँ जी शान आपका है ना, तो सेकेंड ऑर्डर STATISTICS का पीडीएफ लिख के, अच्छा ये तो आसान है ना, <laughs> second order statistics beta 2 comma r comma n minus r plus 1, sorry क्या होता है, हाँ n minus r plus 1 ना,
2, 2.
2 कॉमा 2 है ना, तो <clears throat> नहीं 2 कॉमा, हाँ ठीक है 2 कॉमा 2 ठीक है, 3 माइनस 2 प्लस 1 ठीक है, हाँ तो ये बीटा 2 2 हो गया, इसका वेरिएंस तो डायरेक्ट फॉर्मूला होगा, बस वही लिखना है, वही आंसर होगा। बीटा 2 2 का वेरिएंस देख लो क्या है, बस हो जाएगा, ठीक है। वो alpha beta upon 1 plus alpha है ना, जो फॉर्मूला है बस उससे आंसर। और n हमने 3 रखा है चूंकि, तो हर ऑप्शन में n को 3 रख देंगे, जिसके साथ कोइंसाइड करेगा that is the correct choice. 32 कह रहा है कि ठीक है ना, 24 32 ना, तो 32 का क्वेश्चन है कि ये रैंडम वेरिएबल x जिसका पीडीएफ ये हमारे पास है, सो 32 is okay, तो ये कहीं ना कहीं कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन है दो पीडीएफ का ऐसा लग रहा है, या उसका दो नॉर्मल वाले का, है ना। So this fx is somewhat like half time f1x half time f2x। अब बताओ जी, so what is x1 and what is x2, समझ आ रहा देख के?
Sir normal
normal mu sigma और नॉर्मल माइनस म्यू सिग्मा, है ना। देखो तो हालांकि यहाँ थोड़ा ठीक करना पड़ेगा, सिग्मा बाहर रहता है पीडीएफ में, लेकिन लिखने का उसका मतलब वही है, ठीक है ना। तो नॉर्मल ये हो गया। अब पूछ रहा है तो इजी है ना यहाँ से, तो EX निकालोगे तो आएगा half EX1 plus half EX2, ठीक है ना। तो ये जीरो आ गया। इस कॉन्सेप्ट पे जहां में भी क्वेश्चन आए हैं PYQ में, तो ये हो गया। अब हमें चाहिए तो ये लगा लो इसका, यहां से क्या होगा, हर ऑप्शन में मैं सीधा सी कर देता हूं चेक, तो यहां से आ जाएगा। E of x square भी ऐसे ही होगा, हाफ ई एक्स का होल स्क्वायर। अगर ई एक्स स्क्वायर लिखना है तो भी जस्ट हम जब मल्टी इंटीग्रेट कर रहे होंगे, एक्स स्क्वायर टाइम यहाँ आएगा, एक्स स्क्वायर टाइम यहाँ आएगा, तो e x1 square plus half e x2 square इससे हो जाएगा। X square more than equal to t है तो मॉड एक्स कर लो इसको, जो लिखा है ना सी ऑप्शन में, मतलब सी जो लिखा है कि x square more than equal to t, इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना, टेकिंग रूट बोथ साइड, तो ऐसा हो जाएगा। तो ये हो गया probability x minus mean zero था more than equal to root t, तो ये बनाता है this is less than equal to variance of x जो भी है सिग्मा स्क्वायर बाई टी। अब x का वेरिएंस निकालना पड़ेगा तुम्हें, ये वो वाला सिग्मा स्क्वायर नहीं समझना है, मतलब हमें समझना है वेरिएंस ऑफ x लिख देता हूं, तो यहां से variance of x upon t, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपके पास। So this will be the answer, variance of x upon t. Okay चलिए आगे बढ़ते हैं, तो ऐसे ही देख सकते हो। तो ये था हमारा 32, 32 के बाद क्या है 40, फिर बाकी पे आते हैं। सो 40 जो है 40 क्या कह रहा है, W1, W2, W3 be the three distinct subspaces of R10, vector space R10 है, such that each Wi has dimension 9। Okay, तो वेक्टर स्पेस खुद R10 है, मतलब डायमेंशन ऑफ V 10 होगा। Wi का जो डायमेंशन है वो 9 है। तो पूछ रहा है बताओ मुझे कि क्या होगा। ये देखो आपके नोट उसमें क्या दिखा रहा है, ये more than equal to less than ऐसा कुछ होगा। तो इसमें मतलब ये स्मार्ट बोर्ड में ओपन नहीं हो रहा है यहाँ पे, ये गलत दिखा, वैसे दिखा रहा है आपके उसमें सही दिखाएगा। तो पूछ रहा है कि W जो है ना, W1 intersection W2 intersection W3 है, तो बताओ डायमेंशन ऑफ W। तो पहली बात तो ये लेस देन इक्वल टू, क्योंकि ये सबका सबसेट है ना, ये इन तीनों का सबसेट है, तो मिनिमम ऑफ तीनों का 9 ही है, तो लेस देन इक्वल टू 9 होगा पहली बात, क्योंकि सबका इक्वल ही है। ओके, और अब यहां से क्या करेंगे हमारे पास, तो पूछ ये रहा है कि W may be the subspace of R10, may not be, नहीं ये हमेशा थ्योरम है, so this is always a subspace, तो पहला ऑप्शन गलत है। अब ये क्या लिखा है देखो आपके पेपर में देख के बताओ ये क्या है, BCD option
sir B option में है dimension of W less than 8 और सी में dimension of W greater than 7।
greater than 7 equal to भी है।
हाँ, इक्वल टू भी है सर।
चलो तो ये B ये C इस तरीके से, और D कह रहा है कि dimension W is less than equal to 3।
Yes sir, ठीक है।
Okay चलो, तो यहां से इंटरसेक्शन है ना, तो यहां से क्या होगा, each WI has dimension 9। अच्छा
सर इसमें एक चीज़ समझ नहीं थी कि जब W1 W2 W3 distinct sub spaces हैं तो इंटरसेक्शन में कुछ कॉमन आएगा क्या?
आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है, आ भी सकता है ना, कुछ चीजें कॉमन आ भी सकता है। कुछ कॉमन नहीं आएगा तो फिर वो जीरो हो जाएगा उसका डायमेंशन। अच्छा तीन डिस्टिंक्ट बोला यहाँ पे, सेम ले नहीं सकते, सेम होता तो W1 के इक्वल आ जाता, एग्जैक्टली 9 आ जाता, लेकिन डिस्टिंक्ट है तो डिफरेंट सब स्पेसेस हैं, तो मतलब डायमेंशन ये तो है कि इसका और सबका 9 है, है ना। तो इसका ये मतलब हुआ यहां से, अगर तुम उस फॉर्मूले से सोचो सो जैसे dimension of W1 plus W2 plus W3, इसका फॉर्मूला लिखोगे तो यूनियन का ही फॉर्मूला लगेगा। So 9 plus 9 plus 9 minus 2 at a time, तो 2 एट ए टाइम फिर वही लेस देन इक्वल टू 9 होगा, तो उसका पता नहीं क्या होगा, है ना। तो मतलब ये BC option देख के ऐसा लग रहा है या तो 7 होगा या 8 होगा, है ना, डायमेंशन। तो मतलब जो भी होगा, यहाँ से जो बाउंड आएंगे इसके, इसका बाउंड क्या आएगा, तो इसका बाउंड जो होगा ये more than equal to dimension of each x I, अच्छा, और less than equal to 9 plus 9 plus 9 minus, how to find, example लेना पड़ेगा क्या इसका कोई ट्रिक होगा, मतलब ये मुझे लग रहा है कोई स्टैंडर्ड थ्योरम वोरम है क्या, तो क्योंकि लेस देन इक्वल टू 9 तो ओके है, बट what about इसमें हाँ ये क्वेश्चन तो है, each has intersection has less than equal to 8, more than equal to 7, है ना, लेस देन इक्वल टू 3। तो इसका जो आंसर है, ओके, तो ये कहना चाह रहा है कि ठीक है लेस देन इक्वल टू 9 तो ठीक है। So B and D are wrong. तो इसमें क्या है तुम्हारे पास? अच्छा ये लेस देन इक्वल टू 3 है ना, तो इसका मतलब है कि डायमेंशन जो होगा, dimension more than equal to 7 तो होगा, बट प्रूफ कैसे करेंगे इसको, है ना, तो ये चीज है। ओके, तो एक काम करते हैं हम लोग इसको इससे कंपेयर कर सकते हैं। W1 intersection W2 intersection W3, this is the subset of W1 intersection W2. What can you say about dimension of W1 intersection W2? तो ये क्या आएगा, इसका भी लेस देन है ना, क्योंकि इसका डायमेंशन इससे भी कम होगा, और इसका बाउंड निकाल सकते हैं हम लोग, क्योंकि dimension of W1 plus W2 बराबर dimension of W1 W2 minus intersection, ठीक। और ये जो वैल्यू होगी ये भी लेस देन इक्वल टू 9 होगी। सो ये जो है 18 minus dimension of W1 intersection W2, ये सम है तो ये भी लेस देन इक्वल टू 9 होगी। तो what can you say about, अच्छा यहाँ से नया क्या आएगा,
10 10
ओ सॉरी सॉरी, हाँ 10 10, हाँ वही मिस्टेक कर रहा हूँ, 10। तो यहां से क्या आएगा आपके पास, ओके, तो आ गया आंसर, ठीक है। सो यहां से क्या पता चला, इसको सिंप्लीफाई कीजिए, तो यहां से मुझे पता चला dimension of W1 intersection W2 जी होगा वो क्या होगा, more than equal to 8,
Yes.
more than equal to 8।
तो ठीक है ना, मोर देन और इक्वल टू 8, और ये जो वैल्यू ऑलरेडी है लेस देन इक्वल टू 9, क्योंकि W1 W2 individually W1 का सबसेट है, सबस्पेस है, तो 9 से तो कम ही होगा, तो 8 9 के बीच होगा। अब ये वैल्यू उससे भी कम है, देखो बाउंड है ना, तो यहां से ये पता चला हमें कि जब ये नंबर 8 9 के बीच, या तो 8 है या 9 है, है ना, तो मोर देन इक्वल टू 7, तो 8 वाला इसमें भी इंक्लूड हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ लेस देन इक्वल टू 8 कह रहा है, लेस देन और इक्वल टू 8, तो इक्वल टू 8 तो हो ही सकता है, क्योंकि है ना ये इसका भी सब स्पेस है, इसका 8 तो हो ही सकता है। Yes, so it may contain 8 also. ये तो नहीं होगा कभी भी, क्योंकि 3 से कम तो होगा नहीं, और ये सब स्पेस तो हमेशा है। पर देखो क्लियर है, तो यहां से कहने का मतलब ये हुआ, अगर मैं इसको और थोड़ा आगे लिखूं तो यहां पे क्या आएगा, ये जो डायमेंशन ऑफ इंटरसेक्शन है, dimension of W1 intersection W2 intersection W3, ये जो होगा less than equal to minimum of dimension. देखो अब इसको मान लो A है, इसको मान लो B है, तो A intersection B का डायमेंशन क्या होगा, minimum of dimension of A and dimension of B, उन दोनों से छोटा ही होगा। तो एक का हो सकता है 8, एक का हो सकता है 9, ठीक है ना, इसका 8 हो सकता है more than equal to less than equal to 9, तो 8 हो सकता है मिनिमम, और इसका एग्जैक्टली 9 है, तो ये आंसर है इसका, है ना, तो इससे आ जाएगा, तो इसलिए ट्रू हो जाएगा वो, ठीक है ना। तो हो सकता है कि मोर देन इक्वल टू 7 हो। नेक्स्ट क्या था, तो नेक्स्ट 40 अब वापस आते हैं जिनका रह गया, तो 16 और 35 हुआ, देखो तो 16 तो हो गया था I think, हाँ एक बार 16 35 हो गया ना, 35 क्या है, हाँ 34 पे आते हैं, 35, ओके।
sir 34।
सो ठीक है, यहाँ पे प्रॉपर्टी हमने क्या यूज किया, पहले तो इंटरसेक्शन निकाले, फिर बाद में चूंकि ये इसका भी सबसेट है और ये W3 का भी, मतलब इंडिविजुअली बोले तो W3 का भी सबसेट है, ये जो है ये W3 का भी सबसेट है और इसका भी सबसेट है, दोनों का है, तो बाद में वो यूज हो गया मिनिमम ऑफ this. हाँ आया एक मिनट, हाँ चलिए तो 35 पे देखते हैं। एक फंक्शन f है -1 से 1 टू r है और fx आपको दे रखा है x square cos 1 by x। तो f has bounded variation, bounded variation इसका क्या मतलब है?
सर इसका मीनिंग क्या है?
हाँ, क्योंकि बाउंडेड वेरिएशन क्या होगा, हमने ऐसा कोई टर्म तो JAM के सिलेबस में देखे नहीं है। बाउंडेड डेरिवेटिव समझ आता है, ये आपके सिलेबस का ऐसे बाहर का है ना। तो बाउंडेड वेरिएशन का मतलब है f has bounded variation if and only if total variation is finite। Variation क्या है? Fxi minus fx minus 1। Refinement and partitions, ये टोपोलॉजी का क्वेश्चन हो गया, ये आपके सिलेबस के बाहर का है, ठीक है। तो पहला टर्म तो हमारे सिलेबस के बाहर का, उसको छोड़ दो। अब दूसरा है f dash x, बाकी डिसाइड कर पा रहे हैं आप f dash x, वो तो निकाल लेंगे डायरेक्टली, f dash x 0 ही आ रहा होगा।
Yes sir.
ठीक है, फिर तो हो जाए।
सर वो -1 to 1 में आ रहा है तो हम ऐसा नहीं बोल सकते कि वो -3 to 3 में भी आएगा, ऑप्शन डी।
हाँ आएगा ही आएगा, ये उल्टा लिखने की कोशिश किया होगा, मोर देन इक्वल टू होगा इसीलिए, क्योंकि f dash x तो एग्जैक्टली 0 आ रहा है ना, तो एग्जैक्टली 0 आ रहा है तो दोनों सही हो जाएगा फिर तो। लेकिन अच्छा डोमेन इसका ये है, हाँ कोई बात नहीं, तो एफ डैश एक्स है तो -3 से 3 में कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि एफ डैश एक्स अगर 0 होगा तो नहीं, दोनों सही होना चाहिए फिर तो, क्योंकि बात तो बराबर यहाँ है, अभी दोनों सही होना चाहिए, लेस देन इक्वल टू 3 है तो इस तरीके से, ठीक है। कौन सा रह गया अब? 35 या 29, 29 देखिए, 29 कह रहा है कि f be increasing differentiable function अगर कर्व y बराबर fx passes through 1, 1, ठीक है। सो एक फंक्शन है जो डिफरेंशिएबल है, 1 1 से पास कर रही है और लेंथ ये है इसका, तो बताओ कर्व कौन सा है। हाँ तो ये फॉर्मूला है 1 से 2 1 प्लस f dash x क्या होता है होल स्क्वायर dx, यही तो है लेंथ ऑफ कर्व, इंक्रीजिंग है, डिफरेंशिएबल है और 1 1 से पास कर रही है। तो पहले चारों चेक कर लो कि 1 1 से पास कौन कर रही है। तो x को 1 रखेंगे तो log 1 0 minus, ये 1 1 से पास नहीं कर रही है। X को 1 रखेंगे log 1 0 b वाला कर रही है। X को मैं अगर 1 रखूं तो 1 प्लस रूट 1, 1 प्लस 1 2, log 2 1 नहीं होगी तो आउट हो गया। तो देखो पहले तो ये बोला 1 1 से पास कर रही है, तो x को 1 y को 1 रख के देख लो सेटिस्फाई कौन सी कर रही है। तो a और c satisfy नहीं करे, आउट हो गया। अब b और d correct हो सकता है। BD में x को 1 रखूंगा तो log 1 0 1 1 से पास कर रही है, भी पास कर रही है। तो बस देखना 1 प्लस रूट log root n या 1 माइनस log root n। तो अब ये चेक कर लो कौन सा इंक्रीजिंग है, ये सारे इन्फॉर्मेशन दे ही रखा है कौन सा इंक्रीजिंग है, है ना। तो इंक्रीजिंग कौन सा है तो देख लो डिफरेंशिएट करके। तो ए सी आउट हो चुका है। अब बी जो है हमारे पास y बराबर 1 माइनस लॉग रूट n। मैं बोल रहा हूँ एंट्रेंस में ना थोड़े से आपको कोशिश करना है कि कम टाइम में सॉल्व कर ले। हमें एग्जामिनर को इंप्रेस थोड़ी करना है पूरा सॉल्यूशन लिख के, वो देख भी नहीं रहा हमें, है ना। हमें तो सिर्फ आंसर देना है। तो एंट्रेंस में हमें कुछ आंसर समहाउ एलिमिनेट करना है। तो यहाँ से आप dy by dx निकाल लो, मान लो मैं इसी को चेक कर देता हूँ। देखो तो यहाँ से dy by dx निकालोगे तो ये 1 बाई रूट एक्स वही माइनस में, और रूट एक्स का 1 बाई 2 लॉग का this 1 by 2 root x, तो ये फाइनली आ गया माइनस 1 बाई 2 एक्स। और ये डेरिवेटिव नेगेटिव है तो ये डिक्रीजिंग फंक्शन है बी वाला, out, only D is correct. तो दो क्राइटेरिया यूज किया कि ऑप्शन में कौन कौन सा इंक्रीजिंग है और दूसरा कौन कौन सा 1 1 से पास कर रहा है। तो इसकी जरूरत ही नहीं पड़ी हमें, समझ रहे हो ना। जरूरत पड़ती देख लेते एफ डैश एक्स किसके इक्वल, देखो एफ डैश एक्स आया यहाँ पे, दिख तो रहा है, तो उससे भी हो जाएगा। तो इन दोनों का एफ डैश एक्स सिमिलर ही आएगा, बस आपको डिसाइड करना है कि which one is, तो बस सिंपल है। चलिए नेक्स्ट जो हमारे पास है 29 के बाद 41, ठीक। सो 41 इज, मतलब फिर भी एक 34 है क्या, 34, अरे भैया क्या हुआ, ये और लार्ज ही होता जा रहा है।
सर 34 है।
अरे हाँ चलिए देखिए, तो ये 34 कह रहा है कि यहाँ पे x1 x2 xn भी random sample from normal mu sigma square है, ये म्यू सिग्मा स्क्वायर यहाँ से दिख रहा है। X bar s square represent the sample mean and sample variance, xn plus 1 normal mu sigma square है। तो assume that the x1 x2 xn plus 1 are independent. अच्छा ठीक है, तो u जो मेरे पास है एक्चुअली ना, ये लोग ठीक से लिखते ना, u जो मेरे पास है यहाँ पे xn plus 1 minus x bar upon s, और इनटू में ऐसा लग रहा है कि लिखा हुआ है root n upon n plus 1, और s square हम जानते हैं, तो कौन सा ट्रू है, u का डिस्ट्रीब्यूशन क्या होगा, तो इसको हम वो कर सकते हैं ना, क्या कर सकते हैं आप, xn plus 1 x bar independent है एक्चुअली, तो डिस्ट्रीब्यूशन क्या आएगा। हाँ, देखो अगर तुम्हें मीन मान लो ऑप्शन सी कह रहा है मीन के बारे में, तो अगर मुझे मीन निकालना है तो वैसे भी पता चल जाएगा, डिस्ट्रीब्यूशन से भी पता चल जाएगा, तो पहले डिस्ट्रीब्यूशन ही निकाल लो। तो x बार में एक्चुअली क्या है, x बार में कितने होंगे, 1 से n तक का है, ठीक है ना, एस स्क्वायर एक्स बार में 1 से n तक है, तो xn plus 1 minus x bar, तो इसका मीन कितना होगा, ये मीन इसका म्यू है, इसका भी म्यू है, 0 हो गया। वेरिएंस निकालो इसका, तो इसका जब वेरिएंस निकालोगे ना आप तो क्या बनेगा, इसका वेरिएंस है सिग्मा स्क्वायर, इसका वेरिएंस है so sigma square by n, लेकिन प्लस हो जाएगा, चेक कीजिए। तो ये आपके पास है। अभी मैंने क्या किया, अच्छा मुझे इसके रूट लिखना है ना इस तरह से, तो मैं क्या कर रहा हूँ, नॉर्मल 0 1 बना रहा हूँ, तो ये वाली चीज जो रूट थी वो यहाँ आ गई, क्योंकि इसका एलसीएम लेंगे then plus 1 by n बनेगा, तो ये यहाँ शिफ्ट हो गया। अब बस एक्स्ट्रा मेरा क्या किया हमने, तो एक्स्ट्रा मैं क्या करता हूँ s square by sigma square. देखो बैलेंस्ड है, is it balanced now? जो ऊपर लिखा हुआ है यू वही मैंने लिखा है, तो बस इससे डिवाइड किया, डिवाइड, ये जो नंबर है यही वाला था यहाँ आ गया, सिग्मा स्क्वायर एक्स्ट्रा था वो यहाँ बैलेंस हो जाएगा। चलो तो ये वाला नॉर्मल 0 1 है।
और यहाँ पे n-1 से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो n-1 से डिवाइड भी कर देता हूँ, तो a minus square by sigma square chi square n-1।
Sir
हाँ
एक्स बार का वेरिएंस एस स्क्वायर है ना उसमें तो।
नहीं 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 नहीं, एक्स बार का वेरिएंस एस स्क्वायर थोड़ी, वो सैंपल वेरिएंस है। इसका मतलब ये हुआ कि एक्स बार का वेरिएंस जब हम निकालेंगे तो सिग्मा स्क्वायर बाई एन ही आएगा। जब एस्टिमेट करेंगे तो सिग्मा स्क्वायर का एस्टिमेटर एस स्क्वायर होगा, लेकिन हमें वेरिएंस जब हम निकाल रहे हैं एक्स बार का तो फॉर्मूला होता है ना, ये तो आप जानते हैं ऑलरेडी। जैसे कि यहाँ पे x1 x2 xn अगर IID normal mu sigma square है, ठीक, तो हम तो जानते हैं कि x बार भी नॉर्मल है जिसका मीन म्यू है और variance sigma square by n है। एस स्क्वायर तो एस्टिमेटर है, उसका वेरिएंस नहीं है। वेरिएंस
सर क्वेश्चन में दिया है ना वहाँ पे, मेरे को एस दिख रहा है ऊपर, from normal M comma S square.
कहाँ दिख, हाँ अच्छा ये एक्चुअली, अच्छा यहाँ मिस्टेक एक्चुअली क्या है ना, इसमें ऐसा दिख रहा है, this is not S square, so this is the error. ये है यही चीज, इसने वर्ड में लिखा इसलिए आपके यहाँ वो ऐसे दिख रहा है सेम,
Yes sir, S ही दिख रहा था इसलिए।
तो वो गलत है एक्चुअली। मतलब यहाँ पे ये है एक्चुअली, ये एस स्क्वायर नहीं है, ये म्यू सिग्मा स्क्वायर ही है, लेकिन वो ऐसा लिखा है actually, that is the mu sigma square only. तो वो मिस्टेक है हो गया ना उसमें, क्योंकि उसने वर्ड में ना ये मैथमेटिकली टाइप करते हैं मैथ टाइप से, और ये वर्ड से टाइप किया तो उसको मिला नहीं है, तो ये सब इसको भी करेक्ट करना पड़ेगा। तो ये समझिए यही है एक्चुअली। तो यहाँ ठीक है, आप सही हैं, ये हमारी साइड से गलत है, ये म्यू सिग्मा स्क्वायर यहाँ से, ठीक है ना, म्यू और सिग्मा स्क्वायर ही है वो, ऐसा हो जाएगा, तो यहाँ से आ जाएगा, ठीक है। तो ये म्यू सिग्मा स्क्वायर ही है, लेकिन जो टाइपिंग का एरर है यहाँ पे, तो ये नॉर्मल, ये काई स्क्वायर n-1, तो आ जाएगा टी n-1, ठीक है ना। तो यहाँ से आपके पास आ गया टी n-1। अब जब टी n-1 आ गया तो यहाँ से आपके पास वो आ जाएगा टी n-1, तो टी n-1 अब टी का मीन तो जीरो होगा, और बाकी देख लो वेरिएंस निकाल लीजिए, मीन निकाल लीजिए टी का आप, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन ही आ गया तो मीन वेरिएंस तो आ ही जाएगा। चलिए अब हाँ अब आगे जो है 41 के बाद 43, अच्छा 41 देखा नहीं ना हमने, 41 ये है।
हो जाएगा।
सो 41 जो कह रहा है कि x1 x2 xn IID standardized variates है, जहां ex4 less than sigma है, then variance of the limiting distribution of this। तो मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे भी ये कहना चाह रहा है कि स्टैंडर्डाइज्ड मतलब क्या, बोलिए आप लोग, स्टैंडर्डाइज मतलब क्या? So what I think standardized normal variate होगा, 0 1 बात बोल रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है। तो यहाँ पे Zn जो होगा root n x1 x2 up to x 2n minus 1 x1 x2 x3 x4 x2n minus 1 x2n ये है, और अपॉन में है x1 square plus x2 square up to x2n square, ठीक है, इस तरीके से है। ये Zn है। तो बताइए क्या करना है आपको? हाँ, we have to find the variance.
Sir x1 x2 का IID है, x1 x2 का स्क्वायर नहीं हो जाएगा?
जी IID है लेकिन सेम नहीं है, है ना, ऐसा इंडिपेंडेंट है ना, ओके। तो how to find, मुझे फाइंड करना है इसका वेरिएंस। तो वेरिएंस निकालेंगे तो क्या होगा, this square, तो मैं मीन कैसे निकालूं इसका, तो हमें देखना पड़ेगा x1 square x2 square जो है काई स्क्वायर है, तो डिनोमिनेटर जो है ना, ओके, तो जो डिनोमिनेटर है वो है समेशन xi square, ठीक है। मान लो अगर काई स्क्वायर आ जाएगा तो काई स्क्वायर वहां पे क्या हो जाएगा, काई स्क्वायर n, और यहाँ हो जाएगा काई स्क्वायर 2n। तो ये पता नहीं डिवीजन ही है, डिवीजन ही लिखा हुआ है ना, वो तो नहीं है, माइनस तो नहीं है ना, अगर माइनस होगा तो आसान हो जाएगा।
हम्म।
ठीक है, तो f बना के देखो, f नहीं तो बीटा बनेगा क्योंकि इंडिपेंडेंट टोटल तो नहीं रहेगा। Chi square, how to find variance, इसको देखना पड़ेगा नहीं। ट्रांसफॉर्मेशन अगर कुछ करें तो क्या बनेगा, x1 upon this square into x2, okay there IID, हाँ तो है। ये पता है क्या होगा, अगर तुम वेरिएंस लिखेंगे तो n terms है यहाँ पे, तो ये आएगा variance of Zn is n time variance of x1 x2 upon, अच्छा n root n पहले से है तो रूट n तो पहले से ही है तो वो रहेगा ही, सो रूट n और ये n time बन जाएगा x1 square से लेके x2n square तक, x2n square तक। देखो क्यों ऐसा कर रहा हूं, क्योंकि जो न्यूमरेटर उसको टर्म सेपरेट कर देते हैं, first term upon total, second term upon total, third term upon total and last term upon total. तो ईच टर्म हैज, क्योंकि IIDs हैं तो ईच टर्म का मीन वेरिएंस कॉमन रहेगा, तो n time ये हो गया। अब बताओ इसका वेरिएंस निकाल पाओगे?
सर वो अंडर रूट एन बाहर आएगा तो एन
हाँ,
अंडर रूट एन बाहर आएगा वेरिएंस से।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हमने वेरिएंस लगाया ना, तो ये बन जाएगा टोटल कितना बन जाएगा n into N, है ना, क्योंकि रूट एन बाहर आएगा n बन के, और एक n आ रहा है टर्म्स की वजह से, कितने टर्म्स हैं टोटल, तो न्यूमरेटर में कितने टर्म्स हैं, 1 से नहीं, कितने टर्म्स है देखो, n terms है ना टोटल, क्योंकि 2 एट अ टाइम है, there are n terms, so ये है, हाँ n square होगा यहाँ पे एक्चुअली, ठीक है, तो ये n square है। अब बताओ, अब ये x1 square x2 square and so on, x1 x2 independent है, तो अगर मान लो वो काई स्क्वायर 1 है, लेकिन x1 x2 है ना यहाँ पे, मतलब यहां से आ जाएगा। तो मतलब ये है यहाँ पे आंसर 1, ये इसका मतलब ये है कि इसका आंसर कहीं ना कहीं 1/4 n² होगा, यही मतलब है ना कि 1/4 n² होगा, तभी 1/4, ये 1/4 n² आएगा, बट how है ना, यही है। तो इसका आंसर 1/4 n² होगा। तो डिनोमिनेटर में टोटल कितना है, डिनोमिनेटर में टोटल 2n terms हैं। फाइन, देखो तो now we can do one thing, इसको हम और सिंप्लीफाई करें तो लिख सकता हूं मैं इसको वेरिएंस ऑफ, ये हमारे पास ऐसा है ना, n square time x1 x2 का क्या लिख सकता हूं मैं, x1 plus x2 या माइनस x2। अगर मैं उसके टर्म में लिखना चाहूं x1 plus x2 whole square, x1 minus x2 whole square इसके टर्म में, तो क्या हो जाएगा अपॉन 4 ऐसा लिख सकता हूं मैं। और डिनोमिनेटर में है x1 square से लेके x2n square तक, देख कर लो। तो यहाँ 2x1 x2 और वहां से 2x1 x2, तो प्लस हो जाएगा 4, 4 होके 4 से डिवाइड कर दिया। अब बताओ, अब हो जाएगा यहां से, देखो ध्यान से, अब क्या है, फिर से सेपरेट कर देता हूं मैं, तो फिर से ये जो 4 है अभी बाहर आएगा 16 बन के, है ना, n square by 16 बन के। अभी हमारे पास क्या है, अब x1 plus x2 whole square minus same thing x1 square से लेके x2n whole square तक माइनस x1 minus x2 whole square upon x1 square से लेके x2n square तक। Actually x1 plus x2, x1 minus x2 दोनों आइडेंटिकली डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो ये आइडेंटिकली डिस्ट्रीब्यूटेड है। अब इसको अलग अलग खोलोगे, इसका डिस्ट्रीब्यूशन तो निकल जाएगा ना, इसका डिस्ट्रीब्यूशन तो आ जाएगा तुम्हारे पास, नॉर्मल 0 2 है, है ना, नॉर्मल 0 2, नॉर्मल 0 2, और इधर डिनोमिनेटर में अच्छा नॉर्मल 0 2 का स्क्वायर, तो 2 से डिवाइड कर देंगे तो काई स्क्वायर बन जाएगा ये भी, और यहाँ भी काई स्क्वायर डिनोमिनेटर में आ जाएगा। तो काई स्क्वायर को गामा में लिख सकते हैं, गामा से बीटा बन जाएगा, है ना, gamma alpha 1 beta upon gamma alpha 2 beta, क्या डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसका, लेकिन वो क्या होने चाहिए, इंडिपेंडेंट, तो बीटा सेकेंड काइंड होता है ना। तो इसको आगे देखो क्या कर सकते हो सिंप्लीफाई, तो उससे आएगा। इतना लंबा होना नहीं चाहिए ऐसा ना, कोई शॉर्टकट होगा। तो ये आज होमवर्क ट्राई करो, उसको मैं देखता हूँ क्या होगा। एक बार ये देखो, या ग्रुप में भेज दो अगर कोई सॉल्व करके देता है इजीली तो ठीक है। इसका सोचना पड़ेगा क्या आएगा आगे, तो बस ग्रुप में देखो कोई भेज देता है सोल्यूशन, तो इस पे देखते हैं, ज़्यादा टाइम किल नहीं करते, इसको ट्राई करके इसको आगे देखना कैसे फाइंड होगा। तो हालांकि आंसर तो यही आएगा इसका 1/4 n square, अब ये कैसे आएगा देखना पड़ेगा। प्रोडक्ट है, अगर काई स्क्वायर कर दोगे तो यहाँ इंडिपेंडेंट नहीं है ना, ये इंडिपेंडेंट नहीं है इससे, ठीक है। ट्राई करके देखो पहले, फिर देखते हैं। अब क्या रह गया हमारे पास, 41 किया ना हमने, 41 के बाद 43, 43, सो 42, 43, 43 कह रहा है कि V with 3 dimensional vector space over field. अरे ये तो आउटसाइड क्वेश्चन हो गया। <laughs> ये फील्ड उल्ड नहीं पढ़ना हमें, है ना, हमारे सिलेबस में फील्ड उल्ड नहीं है, z upon 3z, तो ये सिलेबस के बाहर हो गया। 48, तो यहां से आपके पास जो 48 है, 48, चलिए 48 कह रहा है कि x be continuous random variable with PDF, आपको ये दे रखा है PDF। अच्छा तो वो तो कर लोगे ना, यहाँ से अल्फा निकाल लिया होगा आपने, तो तो अल्फा निकल जाएगा। फिर क्या करना है, if 3 independent observation made, what is the probability that exactly one of the 3 is larger than the, exactly one of 3 number is larger than 1.5। क्या दिक्कत है भाई? पहले तो अल्फा निकालो बाय यूजिंग पीडीएफ, मतलब पीडीएफ है ना ये, तो बाय यूजिंग पीडीएफ का डेफिनेशन उससे आ जाएगा। और इसमें क्या डाउट है बताओ भाई, इसमें पूछना क्या चाह रहे हो?
सर ये बता दीजिए प्रोबेबिलिटी कैसे निकलेगी?
ये जो है बोल रहा है कि 3 आपके पास है, इंडिपेंडेंट है, 3 आईआईडी जिसका पीडीएफ ये है आपके पास, ठीक है। तो आपसे पूछ रहा है कि exactly one of 3 are larger than 1.5, इसका मतलब है कि x1 more than 1.5 है, बाकी दो लेस देन है। ये समझ लो intersection x2 less than 1.5, x3 less than 1.5। अब यही चीजें, इसके कितने केसेस बनेंगे, मतलब
3 sir, 3।
है ना कि एक जो है 1.5 से ज्यादा है, बाकी 1.5 से कम है, तो वो एक x1 भी हो सकता है, x2 भी हो सकता है, x3 भी हो सकता है, तीन केसेस हैं, तो 3 टाइम्स कर दो, क्योंकि आइडेंटिकली डिस्ट्रीब्यूटेड है तो हर बार आंसर सेम ही आएगा अलग अलग केसेस में। निकाल सकते हो, इस तरह से आ जाएगा। अब बस सॉल्व कर लो इसको, दोनों तो इक्वल ही है, तो पीडीएफ में इंटीग्रेट करना है जस्ट। चलिए तो नेक्स्ट 43 के बाद है 48, 48, अरे 48 ही था, तो 48 हो गया आपका। 36, 36 कह रहा है कि lambda and mu be the distinct eigenvalue of 2 cross 2 matrix A, then which of the following statement is are correct। तो lambda m two distinct eigenvalue है 2 cross 2 मैट्रिक्स का, ओके, तो A तो पहली बात 2 cross 2 का है, लैम्डा एंड म्यू दो आइगन वैल्यू है, तो बताइए तो A के पास आइगन वैल्यू है लैम्डा और म्यू, तो पूछ रहा है कौन सा करेक्ट है। सो A square के पास क्या होगा, लैम्डा स्क्वायर म्यू स्क्वायर। अब सोचो ऐसा हो अगर 1 माइनस 1, सपोज ये 1 एक माइनस 1 डिस्टिंक्ट तो है बट स्क्वायर सेम हो जाएगा, तो इसीलिए ऑप्शन ए गलत है। ठीक, बी कह रहा है कि ए क्यू जो होगा वो lambda square minus mu cube upon lambda minus mu A minus lambda mu into this into A I. Okay, एक इक्वेशन है, तो मतलब ये बोलना चाह रहा है कि इसका एक कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन, तो आप कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन लिख सकते हैं ना। ओके 1 मिनट, तो यहां से बताइए मुझे इसका क्या आएगा, x minus lambda x minus mu बराबर 0, ये कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन है इसकी। तो यहां से आगे x square minus lambda plus mu into x plus lambda mu is 0। अगर मैं इसको x से मल्टीप्लाई कर दूं, so x cube minus lambda plus mu x square plus lambda mu x is 0। अब यहां से मैं अगर x cube की वैल्यू निकाल लूं और साथ में इसने क्या किया, लैम्डा माइनस म्यू भी मल्टीप्लाई किया है। <laughs> ओके लैम्डा, हालांकि उसको खोलेंगे तो क्या बनेगा, ये lambda square minus mu cube है। ओ तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट किया है, ऐसा नहीं होगा, या तो लैम्डा स्क्वायर, देखो यहाँ से, सो एक्स क्यूब की वैल्यू कितनी आएगी, यहाँ से आ जाएगी, लेकिन उसने सिर्फ ए के टर्म में लिख दिया है। ओके ए के टर्म में लिख दिया है, मतलब यहाँ से आ जाएगा lambda plus mu x square minus lambda mu x। तो ये बना सकता है ये मैक्सिमम। आई क्यों आ गया? चलो एग्जांपल के लिए हम एक ऐसा मैट्रिक्स है अलग अलग आइगन वैल्यू आता हो। मान लो जैसे ए है मेरे पास 0 0 0 1, चलो 0 1 आइगन वैल्यू है इसकी। ओके तो अगर इसके लिए मैं बात करूं तो लैम्डा मेरा 0 है, म्यू 1 है। सो अगर मैं ये पुट करता हूं, मैं वेरीफाई कर रहा हूं जस्ट, अगर गलत, एक एग्जांपल काफी है गलत कहने के लिए, तो लैम्डा को 0 म्यू को 1, या उल्टा कर सकते हो, लैम्डा को 1 म्यू को 0। चलो लैम्डा को 1 म्यू को 0, तो इक्वेशन क्या बन जाएगी, ये जो बी वाला है लैम्डा को 1 म्यू को 0 रख दिया, so a cube is equal to 1 upon a minus lambda को 1 म्यू को 0, तो 0 हो जाएगा। ए क्यूब बराबर ए। सो क्या ए क्यूब बराबर ए आएगा इस मैट्रिक्स में? एक बार चेक करते हैं। ओ तो यहाँ मैंने ऐसा बनाया कि हो सकता है इक्वल ही आ जाए, है ना। तो ए क्यूब निकालोगे तो क्या आएगा, तो ए के इक्वल आएगा ही, I think. Check कीजिए सब लोग। हाँ क्योंकि ये तो यहाँ ओके है, क्योंकि मैंने ऐसे बनाए हैं कि ओके हो जाएगा, तो मतलब हो सकता है ये कोई रिजल्ट हो, अब इसको प्रूफ करके देखना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे मैंने तो चलो लैम्डा और म्यू का कोई रोल डिसाइड नहीं हुआ, क्योंकि तुम एक 2 × 2 का कोई ऐसा मैट्रिक्स लो जहां अलग अलग आइगन वैल्यू आती हो। जैसे मान लो मतलब अलग अलग कुछ नॉन ट्रिवियल, 0 1 ट्रिवियल है क्योंकि 0 की पावर कुछ भी लो 0 आती है, 1 की पावर कुछ भी लो 1 आती है, तो इसलिए पता नहीं चला ट्रू फॉल्स का। हम कुछ ऐसा बनाए जहां पे मान लो 2 3 ले लो, 2003, मान लो चलो ऐसा है। अब इससे वेरीफाई करके देखिए तो मुझे ऐसा लग रहा है ये फॉल्स होगा, और यहाँ पे या तो पावर का कुछ ठीक ठाक करे तो समझ आता है, है ना, अदरवाइज मुझे लग रहा है ये फॉल्स होगा, लग रहा है, बट चेक करना पड़ेगा, चेक इसके लिए एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा। तो लैम्डा 2 और म्यू 3 है, चलिए तो लैम्डा 2 एंड म्यू 3 है, यहाँ लैम्डा को 2 म्यू को 3 रखो, ये उल्टा करना है तो लैम्डा 3 म्यू को 2 रखो, तो क्या ए क्यूब इसमें आएगा 9 माइनस 4, नहीं 9 माइनस 8 1 और 3 माइनस 2 1, तो ये आ गया ए और माइनस 3 2 जा 6 इंटू 5 30, सो माइनस 30 आई। क्या चेक कीजिए सेटिस्फाई करेगा इस चीज को ये मैट्रिक्स। तो यहाँ से ए स्क्वायर निकाल देता हूँ तो ए स्क्वायर आ जाएगा 4009, ए क्यूब निकाल देता हूँ तो आ जाएगा 80027, ठीक। तो यहां से तो ए आ जाएगा 80027। अब क्या करेंगे, तो 80027, अब यहाँ पे ए माइनस 30 आई निकालता हूं मैं तो ऐसा बनेगा ए माइनस 30 आई, ए मेरा क्या था 2, तो 2 में से 30 घटाएंगे 28 0 0 और कितना, तो 28 माइनस में आएगा ना, माइनस,
-27 sir.
हाँ तो बंद तो रहा नहीं है, यहाँ तो 8 आया है, तो इसमें कुछ तो लोचा है इसमें, ये जो इक्वेशन ठीक नहीं लिखा है, हो सकता है ऐसा होता अगर यहाँ पे कुछ होता तो दिखने लग रहा है कुछ तो इसमें प्रॉब्लम है, तो ये ऑप्शन मतलब गलत है, ठीक है।
सर इसका ऑप्शन ए बता,
हाँ ऑप्शन ए बताया ना कि जैसे ऑप्शन ए फॉल्स क्यों है, जैसे ये मैट्रिक्स लीजिए -1 0 0 1, चलिए अब इसके लिए सोचिए, what is lambda and mu, lambda 1 mu -1, एक -1 एक 1, इसका स्क्वायर क्या होगा?
स्क्वायर भी यही आएगा,
नहीं नहीं, मैं ए की आइगन वैल्यू मेरे पास है -1 और 1, तो ए स्क्वायर की आइगन वैल्यू क्या क्या आएंगी?
1 और 1।
1।
हाँ क्या बोल रहा है ऑप्शन, पहला ऑप्शन कि A square has distinct eigen value, not necessary. मैंने ए की आइगन वैल्यू डिस्टिंक्ट जरूर लिया है, लेकिन ए स्क्वायर का डिस्टिंक्ट आया क्या? नो, है ना। तो ये एक एग्जांपल इनफ है ऑप्शन को फॉल्स बोलने के लिए। तो first statement is false, second भी फॉल्स हो गया, एक और एग्जांपल लिया मैंने फॉल्स हो गया। तो यहाँ मतलब ये ऑप्शन ट्रू हो सकता था, यहाँ हो सकता है lambda cube minus mu cube हो या lambda square minus mu square हो, तब आ जाएगा, वो कोई थ्योरम होगा जिससे मैच कर जाएगा।
वैसा हो सकता है। अब ये बोल रहा है trace of n is lambda की पावर n plus mu की पावर n। यहाँ ना ये मैथमेटिकल फॉर्मेट में लिखते लोग ठीक से नहीं है, तो लैम्डा की पावर n plus mu की पावर n इस तरह से है, या अगर m है ना उस तरह से, for every positive integer n ऐसा होगा ट्रेस ऑफ ए एन। तो लैम्डा म्यू है तो ए एन की आइगन वैल्यू लैम्डा की पावर n mu की पावर n, तो ट्रेस सही बात है, है ना, ओके है, trace sum of eigen value. A n is not a scalar multiple of identity for any positive integer. A की पावर n जो है नहीं होगा, यही ले लो, इसका ए स्क्वायर निकालो, आ जाएगा तुम्हारा स्केलर मल्टीपल 1 0 0 1 आ जाएगा। ये स्केलर मैट्रिक्स आ गया ना, तो यही काउंटर एग्जांपल है। So this is the counter example for A and D. B वाला हालांकि गलत है, लेकिन कुछ में इस क्वेश्चन ने गलती किया है, अदरवाइज ये आ जाएगा, है ना। तो मतलब अभी के हिसाब से ए बी डी रॉन्ग है, ओनली सी is true. चलिए अब कौन सा रह गया, 36 हो गया। कोई क्वेश्चन बचा किसी का? देख लीजिए मॉक टेस्ट 43, और आप लोग अभी आपके आप होता नहीं, आप लोगों ने टेस्ट दिया नहीं है, 42, 44, 45 कल उसका डिस्कशन है, तो आप देख लो 3 अटेम्प्ट कर पाओगे एक दिन में, या ब्रेक चाहिए ये भी है, या कर सकते हो ऐसे तो सॉल्यूशन है वहां पे। तो टेस्ट 9 घंटे का टेस्ट देना मुश्किल थोड़ी है, एक टेस्ट अभी क्लास के बाद दे दो, कल 2 टेस्ट दे दो जिन्होंने नहीं दिए हैं, और फिर उसमें देखो क्या क्या एनालिसिस करो थोड़ा सा, है ना
सर 41 वाला जो क्वेश्चन है
जी।
उसमें वो सर बता रहे हैं कुछ करने के लिए ग्रुप में।
देखते हैं चलिए। या सुभाजीत बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं, try to manage the expression and convert it to the whole square form then use CLT। अच्छा, तो CLT use करने के लिए हमें मीन एंड वेरिएंस चाहिए, यहाँ वेरिएंस ही तो चाहिए हमें। अच्छा, variance of the limiting distribution, O n tends to infinity पे क्या होगा इसकी बात कर रहा है वो। अच्छा, मैंने लिमिट नहीं लिया ना, कोई बात नहीं, मतलब n tends to infinity लगाना है इसमें, जो हम कर रहे थे, तो हमें इसमें n tends to infinity लगाना है बाद में। सो ये ना यहाँ तक था, ओके। तो इसमें limit n tends to infinity लगाएंगे, हाँ, तो उसके लिए हमें वो चाहिए ना, वो तो हिंट दे रहा है ना, हिंट तो ठीक है, लेकिन सॉल्व करके देखें तो पता चलेगा क्या आएगा। उनको बोलो सॉल्यूशन भेज देंगे लिख के, अगर कर पाएंगे तो। ये है <clears throat> तो मतलब मुझे लिमिटिंग डिस्ट्रीब्यूशन निकालना है, तो लिमिटिंग के लिए हमें मतलब ये देखना है कि मान लो Zn converge कर रही है इन डिस्ट्रीब्यूशन टू मान लो ऑफ x, तो आपको फिर वो निकालना है वेरिएंस ऑफ x, ये है। अब ये कन्वर्ज कहाँ करेगी ये देखना है हमें कि where will it converge. Actually question जो बनाया मैं ये भी श्योर नहीं कि बीच में माइनस है या डिवीजन ही है, है ना, वो देखना पड़ेगा इसने बनाए हैं। अगर डिवीजन है तो कैसे होगा, तो अप्रोच तो यही है। अगर माइनस होगा तो क्वेश्चन आसान है, फिर तो माइनस से तो सीधा एक्सपेक्टेशन लगा दो, सीधा वेरिएंस लगा दो, लेकिन तब तो मुझे लग रहा है वेरिएंस इन्फिनिटी आ जाएगी, तो इसीलिए डिवीजन ही होना चाहिए। Where will it converge in distribution to? Generally ये क्वेश्चंस होते हैं, इसका आता है 1/2n, है ना, 1/2n अगर आ जाएगा, क्या था इस कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन, नॉर्मल 0 1 ही आ जाएगा। नॉर्मल 0 1 अगर आ जाएगा तो इसका एक्चुअली थ्योरम भी है, जैसे क्वेश्चन है ना, इसका थ्योरम भी है कि उस तरह से कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन लेके एक थ्योरम क्वेश्चन बोला था ना उन लोगों ने, तो उस केस में वो बन जाता है नॉर्मल 0 1 ही, नॉर्मल 0 1 बनेगा, लेकिन यहाँ पर नीचे ज़्यादा टर्म है, ऊपर कम टर्म, ऊपर एन टर्म है, नीचे 2n terms हैं, तो न्यूमरेटर में एन टर्म्स हैं, डिनोमिनेटर में 2n terms हैं। तो अगर कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन लोगे तो हमारे पास कितने टर्म्स का है, एन टर्म्स का। इसको लिख के देखना पड़ेगा, उनको बोलो सॉल्यूशन लिख के भेज देंगे, ठीक है, नहीं तो ट्राई करता हूँ मैं भी अभी, फिर स्टॉप करते अगर इसमें डाउट खत्म हो गया तो। हाँ
सर, 58 59 वाला जो क्वेश्चन है,
जी,
इसमें सर रेंज हटा दी है क्या इन्होंने?
अच्छा ऐसा किया है क्या?
ये मैंने इसमें पुट किया था 0.78, बट ये दिखा रहा है 0.79।
नहीं नहीं, तो रेंज में उनको मैसेज कर दीजिए, वो डाल देंगे, ये ऐसा है तो आगे से ध्यान रखें, पता नहीं लोग क्या काम कर रहे हैं। सो 58 50 से ये लोअर लिमिट है, जिसे 1.17 से 1.23 इस तरह से होगा, ऐसा होगा। फिर 59 से 0.79 है, 0.79 से 0.84 ऐसे करके होना चाहिए।
एक बार भेजिए, देखिए क्या है, मुझे भेजिए, मैं देखता हूँ क्या है, और नहीं तो फिर उनको भेज दीजिए, वो करेक्ट कर देंगे वहाँ पे, मतलब एटलीस्ट फ्यूचर टेस्ट के लिए वो करेक्ट।
सर 0.79 लिखा है, फिर भी वो इनकरेक्ट दिया है।
0.79 लिखने पे भी इनकरेक्ट दे रहा है, इसी क्वेश्चन में सिर्फ ऐसा हो रहा है, बाकी में नहीं।
नहीं, मतलब एग्जैक्ट पॉइंट मैंने भी देखा ना क्वेश्चन एंड आंसर में, तो एग्जैक्ट पॉइंट दिया है वहाँ पे, उन्होंने रेंज नहीं दिया है एनालिसिस में।
अच्छा वहाँ रेंज नहीं दिया इसीलिए, ओ तो वो उनको चेक करना चाहिए, इसको बोलना पड़ेगा। तो ठीक है, तो उनको बोलिए वो ऐड करेंगे जो भी गलतियां मिल रही है, क्योंकि एटलीस्ट आपके लिए नहीं तो जो फ्यूचर में जो बच्चे आएंगे तो उनके लिए करेक्ट हो जाएगा। तो आपको जो भी गलतियां मिल रही है वो ज्योति मैम को आप टेक्स्ट कर दीजिए, वो अपना ठीक कर देंगी, और एटलीस्ट फ्यूचर में वो काम अभी सॉल्यूशन बनना स्टार्ट हुआ है, तब सॉल्यूशन बनेगा इसका तो लोग खुद ही करेक्ट करेंगे। लेकिन <clears throat> ठीक है, उसको रेंज डालना पड़ेगा, आप देख लीजिए अगर सही है तो ऐसा है, कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो मुझे बताइए या उनको बताइए, ठीक करेंगे।
सर 50 बता दीजिए।
50 क्या है इसमें, बोल रहा है कि in Chebyshev's inequality find the least value of k for which the probability of random variable x with mean mu and variance। देखो फिर से यहाँ पे वही चीज है, तो समझना इस चीज को थोड़ा समझना है, लिखने में वो किया म्यू एंड सिग्मा स्क्वायर ही है, स्मॉल एस देखना सिग्मा स्क्वायर ही है। टेक्स्ट का
सर ये हो गया 45।
मैं चेक कर लो एक बार यहाँ।
49 सर, 49, 45 नहीं।
अच्छा ये हाँ
हाँ सर ये।
कह रहा है कि random variable x can assume any positive integer value n with probability proportion to 1/3 की पावर n। तो मतलब कोई k time 1/3 की पावर n है प्रोबेबिलिटी n पे, then expectation is, तो क्या दिक्कत है इसमें? इसमें जैसे ये कहना चाह रहा है कि probability x is equal to n पे जो है प्रोपोर्शनल है 1/3 की पावर n के, तो इसका मतलब है x बराबर n पे जो प्रोबेबिलिटी है k time ये है। अब k कैसे निकालोगे, इसका समेशन 1 कर दो आप, तो इसका समेशन 1 कर दोगे तो k नहीं आ जाएगा। n क्या है, n है पॉजिटिव इंटीजर वैल्यू, तो 1 से इंफिनिटी, तो यहां से k आ जाएगा, और k आ गया तो PMF आ गया, और PMF आ गया तो मीन आ जाएगा। ये कहीं ना कहीं ज्योमेट्रिक बनाएगा, देखना।
ये सर हो जाएगा।
ठीक है भाई, तो हो गया मतलब ये 43 का। तो कल 42, 44, 45 आप वो करके आइए, तीनों टेस्ट अटेम्प्ट करके। बहुत लोगों ने किए भी होंगे नहीं, क्योंकि वहां पे आपको ज्यादा सोचना नहीं पड़ा, सॉल्यूशंस है तो देखिए, जो समझ नहीं आ रहा उसको टिक करके रखिए। टेस्ट को दो बार सॉल्व कीजिए, एक बार जस्ट आपने अपने आप को चेक करने के लिए, दूसरी बार एनालिसिस के लिए कि टेस्ट में ऐसा क्या है जो आपको नहीं आ रहा, फिर वो सीखना है कि ऐसे क्या क्या कॉन्सेप्ट्स हैं। और दूसरी चीज़ है कि आपको पता चलेगा कि ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में कई बार नहीं होते, बाद में हो जाएगा, तो इस तरह से है। फिर आप मार्क्स उसके हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं कि हाँ कितना बन रहा है उसके हिसाब से। और पेपर का कोई जरूरत नहीं हर बार डिफिकल्ट आए, इस बार डिफिकल्टी आएगा, आसान भी आ सकता है, है ना। तो आपको बस ये ध्यान रखना है एक्यूरेसी अच्छी होनी चाहिए एग्जाम में, जो प्रॉपर एग्जाम होगा वहाँ एक्यूरेसी अच्छी हो कि जो क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर रहे हो करेक्टली अटेम्प्ट करें। तो उससे क्या है कि नेगेटिव मार्किंग में मार्क्स भी जाते हैं, गलत तो होगा वो जा ही रहा है, फिर नेगेटिव में भी जाएगा, इसलिए एक्यूरेसी सही होनी चाहिए, ठीक है। तो ये थोड़े से आप मतलब हर टेस्ट को दो बार सॉल्व करो, फिर जो डाउट है वो ग्रुप में भेजो, या तो वो लोग कर रहे हैं या मुझे भेजो, ट्राई करते हैं ये चीज़ें। कुछ क्वेश्चन है जो थोड़े वैसे हैं तो उसको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी यहीं स्टॉप करते हैं, चलो। तो आप 42, 44, 45 आप कल डिस्कशन होगा, तीनों में से जो भी डाउट रहेगा वो हम लोग यहाँ देखेंगे, ठीक है। चलिए, thank you, good night.